पता है कि डेली हम लोग साढ़े सात बजे क्या करते हैं ए के प्रीवियस ईयर पेपर्स के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करते हैं। ठीक है तो अभी हमारा लाइव सेशन हुआ था, आप सभी लोगों ने ज्वाइन करा होगा, छः बजे हम लोगों ने लाइव सेशन रखा था, जो कि आप लोगों को पता है कि एक तरीके से हम लोगों ने कहें कि सारे जितने भी यूट्यूब के चैनल्स हैं, सभी ने एक आंदोलन स्टार्ट करा हुआ है, जिसमें कि हम लोगों ने अपने हक के लिए लड़ना है। तो काफ़ी स्टूडेंट्स ने वहाँ पे ज्वाइन करा था। देखो, हमें आंदोलन में पार्टिसिपेट तो करना है, क्योंकि वो हमारा राइट है। अगर हम लोग आंदोलन में पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, राइट को नहीं मांगेंगे कि हम लोगों को जो आप, जो भी एग्ज़ाम कंडक्ट होता है, उसमें ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए सबसे पहली बात। दूसरी बात कि वो एक साल के अंडर में ही होना चाहिए। एक साल में ही वैकेंसी आनी चाहिए, एक साल में ही पेपर होना चाहिए, एक साल में प्री मेन सारे एग्जाम्स होने चाहिए और लास्ट में आप लोगों को ज्वाइनिंग भी उसी साल में मिलनी चाहिए। तो जब तक हम लोग इस सिस्टम के लिए नहीं लड़ेंगे, तब तक किसी को भी कोई असर नहीं पड़ने वाला है। तो आप लोगों से, सभी लोगों से मेरा अनुरोध है कि आप लोगों ने क्या करना है, ज़्यादा से ज़्यादा चाहे किसी भी चैनल्स में हो, किसी भी चैनल्स में जो भी हम लोगों ने यहाँ पे कंपेन चला रखा है, इसको आप लोगों ने ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। क्लियर है? चलिए हम लोग आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। ठीक है, क्योंकि देखो आप लोगों को पता ही है, अगर हम यूपीएससी की बात करते हैं तो यूपीएससी क्या कराती है, एक साल में ही आपके एग्जाम की notification देती है, उसी साल में आप लोगों के एग्जाम्स होते हैं और उसी साल में आप लोगों को ज्वाइनिंग मिलती है। लेकिन इंजीनियर्स में अगर हम लोग बात करें तो ये जो एसएससी कमीशन या स्टेट सर्विसेज के कमीशन हैं, यहाँ पे एग्जाम होने से पहले ही धांधली होनी स्टार्ट स्टार्ट हो जाती है। ठीक है, तो इन सारे सिस्टम को हम लोगों ने ठीक करना है और ये सब तभी पॉसिबल हो पाएगा जब हम सब यूनाइट होंगे। ठीक है, जब हम सब एक होंगे तो ज़रूर इसका इफेक्ट देखने को मिलेगा। जैसे कि आप लोग देख भी रहे हैं कि दो तीन दिन से जो चल रहा है उसके अकॉर्डिंग हम लोग देख भी रहे हैं कि कुछ ना कुछ इफेक्ट नजर आया है। एसएससी ने एग्जाम्स की डेट को निकाल दिया है, लेकिन इससे काम नहीं चलेगा, हमें पूरी ट्रांसपेरेंसी चाहिए, क्योंकि जब हम दो से तीन साल किसी चीज़ की तैयारी कर रहे हैं तो हमें एट लास्ट रिजल्ट भी अच्छा चाहिए। रिजल्ट का मीन्स कि कम से कम एग्जाम में तो ट्रांसपेरेंसी हो, जो कैपेबल है उसी को ही वो रिक्रूटमेंट मिले। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। सभी स्टूडेंट्स क्लास को शेयर कर दें। देखिए आज की अगर हम बात करें तो हम लोग Gujarat public service commission A के प्रीवियस ईयर पेपर्स को कर रहे हैं 2017 के, जिसमें कि हम लोग क्वेश्चंस को करने जा रहे हैं। <clears throat> इसी तरीके से कुछ इन्फॉर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। यूके ट्रिपल एस एस सी जे पेजल का फुल सिलेबस का ऑनलाइन कोर्स है और इसमें आप लोगों को प्रैक्टिस पेपर्स भी अवेलेबल है। अगर आप पढ़ना चाहते हैं, कंटेंट को अच्छे से प्रिपेयर करना चाहते हैं तो आप लोग जा सकते हैं। अब देखो जिस तरीके से ये मूवमेंट चल रहा है, अब ऐसा है कि इसका नतीजा हम लोगों को बहुत अच्छा मिलेगा और नतीजा फिर इस तरीके से मिलेगा कि आप लोगों के एग्जाम्स बैक टू बैक होंगे। तो आप लोग आंदोलन में भी उतना ही पार्टिसिपेट करें और उतना पढ़ाई भी करें, क्योंकि बिना पढ़ाई करके भी कोई फ़ायदा नहीं है। इसी तरीके से राजस्थान जेई के फुल सिलेबस की बात करें तो इसमें आप लोगों को राजस्थान की जीके भी अवेलेबल है। इसी तरीके से अगर हम लोग बात करें तो यूपीपीएससी एई का फुल सिलेबस का कोर्स है, इसमें आप लोगों को हिंदी जीके दोनों अवेलेबल है। तो सभी स्टूडेंट्स क्लास को एक बार शेयर कर दें, देन उसके बाद ही हम लोग स्टार्ट करेंगे आज की क्लास।
चलिए सभी लोगों को गुड इवनिंग। अब चलिए एक मोटिवेशनल कोट के साथ हम लोग क्लास को स्टार्ट करते हैं, जैसे कि हम लोग करते भी हैं एक एनर्जी से भरपूर होके कि जब तक किसी काम को किया नहीं जाता तब तक वह असंभव सा लगता है, ठीक है। तो यही है कि अगर आप लोग पढ़ते हैं, आप लोग करते हैं काम को, तो अगर हम लोग ये सोचें कि हम लोगों को गवर्नमेंट जॉब चाहिए तो ये हमें बहुत असंभव सी लगेगी, क्योंकि गवर्नमेंट जॉब बहुत कम लोगों की लगती है, कहने का मतलब एक परसेंट लोगों की लगती है, लेकिन हाँ जो पढ़ता है उसकी ज़रूर लगती है। तो इसी तरीके से हम लोग बात करें तो आप लोगों को इस मोटिवेशन के साथ हम लोग क्लास को स्टार्ट करते हैं। अब देखिए इसमें हम लोग प्रैक्टिस सेट को कर रहे हैं, अभी तो हम लोग प्रीवियस ईयर्स के पेपर्स को कर रहे हैं जो कि किसी स्टेट ने कंडक्ट करा रखे हैं। धीरे धीरे करके मैंने ये सोचा है कि इसमें अगर हम 15 टू 20 सेट्स करेंगे और इसके बाद हम लोग स्टार्ट करेंगे यूथ की जो नई पब्लिकेशन की बुक आई है जो ए की है, उसमें भी हम लोग सब्जेक्ट वाइज करेंगे, क्योंकि देखो ये जो यूथ की बुक है ये ए जे ई के एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो ये मेरे एक आइडिया मेरे माइंड में आया है कि इसके बाद हम लोग स्टार्ट करेंगे यूथ की जो ए की नई बुक आई है। क्लियर है सभी लोगों को? चलिए भाई सभी स्टूडेंट्स क्लास को एक बार शेयर कर दे, then उसके बाद ही हम लोग स्टार्ट कर पाएंगे आज की क्लास। अब चलो स्टार्ट करते हैं। देखो फर्स्ट क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पे है, बोला गया है जो मॉडल के स्केल इफेक्ट्स की बात करें, the scale effects in model can be, अगर देखो मॉडल और प्रोटोटाइप होता है, ठीक है, प्रोटोटाइप और मॉडल में अगर हम बात करें तो प्रोटोटाइप आपका एक्चुअली जो आप लोगों का स्ट्रक्चर होता है या एक्चुअली कोई मशीन्स है उसको हम लोग मॉडल में आप मॉडल में आप लोग बनाते हैं। तो आप लोगों से बोला गया है जब हम इसके स्केल को रखते हैं, जब हम इसे प्रोटोटाइप से मॉडल में बना रहे हैं तो क्या सिर्फ स्केल पॉजिटिव रहता है, क्या नेगेटिव रहता है, या पॉजिटिव नेगेटिव दोनों देखने को मिलता है, या none of the above answers mark करोगे, ठीक है। तो सभी स्टूडेंट्स क्लास को एक बार लाइक एंड शेयर कर दें, then उसके बाद ही हम लोग स्टार्ट कर पाएंगे सेशन को। आंसर्स करो, स्केल इफेक्ट्स में कौन कौन से स्केल इफेक्ट्स देखने को मिलते हैं आप लोगों को? यस बिल्कुल यूथ का कराएंगे। देखिए तो ऑप्शन नंबर सी के साथ जा रहे हैं आप लोग फर्स्ट क्वेश्चन में, बहुत ही शानदार आंसर्स के साथ। पॉजिटिव एंड नेगेटिव दोनों तरीके के हम लोगों को स्केल इफेक्ट्स देखने को मिलते हैं अपने मॉडल्स में। तो आंसर्स क्या जाएगा आप लोगों को? Option number C right answers. अब आगे चलते हैं सेकंड क्वेश्चन के साथ। आपसे बोला गया है कि जो फ्लो नेट होता है वो हमारा ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन होता है, और ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन किस किस का होता है? स्ट्रीम लाइंस और इक्विपोटेंशियल लाइंस दोनों का होता है। तो आप लोगों से बोला गया है ये इंटरसेक्ट करते हैं एक साथ जब ऑर्थोगोनली कर्विलिनियर स्क्वायर्स के साथ, या ऑप्शन नंबर बी के साथ आंसर्स मार्क करोगे, या सी करोगे, या डी करोगे। सभी स्टूडेंट्स आंसर्स करें। यस चलो भाई अब इस वाले क्वेश्चंस में आप लोग ध्यान लगाएं और सभी लोग क्लास को शेयर कर दें एक बार कि आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर्स क्या जाएगा।
<clears throat> देखो फ्लो नेट में हम लोग बात करते हैं तो किस तरीके से देखने को मिलता है। देखो अगर हम लोग बात करें तो फ्लो नेट कुछ ऐसा देखने को मिलता है। ये आप लोगों की फ्लो लाइंस होती हैं, ठीक है, ये सारी हमारी, ये हमारी क्या है, ठीक है, और ये हमारी अगर हम लोग बात करें तो ये आप लोगों की इक्वी, जब हम फ्लो लाइंस और इक्विपोटेंशियल लाइंस दोनों की बात करते हैं तो ये दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर होती है। ये क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा जाता है, क्या होती है, दोनों के परपेंडिकुलर होती है। अब आपसे क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है, जो हम ये फ्लो नेट को बनाते हैं इसमें स्ट्रीम लाइन्स और इक्विपोटेंशियल लाइन्स में हम लोगों को क्या देखने को मिलता है, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर जाएगा। वेरी गुड भाई, ऑप्शन नंबर ए, क्योंकि ये हमारी इंटरसेक्ट करती है ऑर्थोगोनली। तो आप लोग देख भी रहे हैं कि एक दूसरे के क्या है, ये परपेंडिकुलर है, 90 डिग्री बना रही है। तो आप लोगों का यहाँ पे आंसर क्या जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर जाएगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। आपसे बोला गया है अगर हम ओपन चैनल में बात करते हैं तो स्पेसिफिक एनर्जी हमारी क्या होती है। सभी स्टूडेंट्स आंसर्स करें इस क्वेश्चन को, देखते हैं कौन यहाँ पे करेक्ट आंसर्स करके बताते हैं। स्पेसिफिक एनर्जी पूछा गया है तो ये टोटल एनर्जी होती है पर यूनिट डिस्चार्ज, या बी ऑप्शन के साथ आप लोग आंसर्स मार्क करोगे, या सी करोगे, या डी करोगे। सभी लोग अपनी प्रेजेंस को भी जरूर मार्क करेंगे और आंसर्स तो आप लोगों ने करने ही है। अब आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर क्या जाएगा। देखो अगर हम ओपन चैनल की बात करते हैं, स्पेसिफिक एनर्जी की बात करते हैं, तो स्पेसिफिक एनर्जी हमें क्या देखने को मिलती है, E is equal to Y plus V square upon two G देखने को मिलती है। और अगर हम बात करें तो यहाँ पे एक जेड कंपोनेंट भी होता है। जनरली हम लोग इस जेड जो ये डेटम होता है इसको हम लोग नेग्लेक्ट कर देते हैं। तो आप लोगों से अगर स्पेसिफिक एनर्जी पूछा जाए तो ये टोटल एनर्जी है जो कि हम लोग क्या बॉटम को लेके डेट, इसको डेटम मान के जो टोटल एनर्जी को हम लोग फाइंड आउट करते हैं इसी को ही आप लोग स्पेसिफिक एनर्जी कहते हैं। तो काफ़ी स्टूडेंट्स ऑप्शन नंबर सी के साथ जा रहे हैं, बहुत ही बढ़िया। तो थर्ड ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन नंबर सी आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। एक और चीज़ ध्यान रखेंगे, जब हम रेक्टेंगुलर चैनल की बात करते हैं तो स्पेसिफिक एनर्जी हमारी ईसी हम लोग क्या कहते हैं, three by two into Y C हम लोग कहते हैं। इससे भी आप लोगों के बहुत सारे न्यूमेरिकल सॉल्व होते हैं। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों से बोला गया है, are those which are capable of working under heads less than 30 metre. आप लोगों से बोला गया है ऐसी कौन सी टरबाइन है जिसका हेड हमारा लेस देन 30 मीटर होता है। तो low head turbine, medium head, high head या नन ऑफ the above. तो आप लोगों का यहाँ पे कौन सा आंसर राइट होगा? सभी स्टूडेंट्स आंसर जरूर करें। सभी लोग आंसर्स करके बताएँ कि आप लोगों के अकॉर्डिंग फोर्थ क्वेश्चन का आंसर क्या जाएगा।
देखो ये सारे क्वेश्चंस आप लोगों के ऐसे एग्जाम्स में आए गुजरात पब्लिक सर्विस कमीशन में, और आने वाले एग्जाम्स में आप लोग पार्टिसिपेट करोगे तो उसमें ये सारे क्वेश्चंस आपको रिपीट देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो तब जाके आप लोगों को बहुत खुशी होगी। देखो जब हम लोग बात करते हैं यहाँ पे, अगर हम लोग बात करें कैप्लन की, तो कैप्लन हमें देखने को मिलता है जो कि हमारी जीरो से थर्टी मिनट मीटर तक देखने को मिलती है। तो इसी को ही हम लोग क्या कहते हैं, इसी को ही आप लोग लो हेड टर्बाइन कहते हैं। कहने का मतलब लो हेड टर्बाइन के लिए हमारी कौन सी टर्बाइन रिस्पॉन्सिबल होती है, कैप्लन टर्बाइन होती है। इसी तरीके से अगर प्रोपेलर की बात करते हैं, इसी तरीके से अगर प्रोपेलर की बात करते हैं तो हमारी थर्टी से थर्टी से साठ हमें देखने को मिलती है। क्लियर है। इसी तरीके से बाकी टर्बाइंस भी आती है। तो हमसे लो हेड टर्बाइन पूछा गया है तो आंसर क्या जाएगा आप लोगों का, बहुत अच्छे, लो हेड टर्बाइन आप लोगों का करेक्ट आंसर जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। जब कैप्लन थर्टी मीटर तक, प्रोपेलर जो आप लोगों की होती है वो थर्टी से सिक्सटी, और जब हम फ्रांसिस की बात करते हैं तो फ्रांसिस हम लोगों को देखने को मिलती है सिक्सटी से थ्री हंड्रेड, और जब हम लोग पेल्टन की बात करते हैं तो पेल्टन का जब हेड की बात करते हैं तो ग्रेटर देन 300 मीटर पे हमारी वर्क करती है। तो कैप्लन ध्यान रखेंगे 30 मीटर, प्रोपेलर 30 मीटर से 60 मीटर हेड तक वर्क करती है मीडियम हेड के लिए। फ्रांसिस की बात करेंगे तो 60 टू 300 और पेल्टन हमारी ग्रेटर देन 300 मीटर। बिल्कुल रेलवे इंजीनियरिंग के क्वेश्चंस भी करा देंगे, don't worry, सारे क्वेश्चंस करा देंगे आपको। क्लियर है यहाँ तक? चलो फिफ्थ क्वेश्चन पे चलते हैं। देखो यहाँ पे लिखा भी है, इसको भी आप लोग पढ़ सकते हैं। देखो इम्पल्स टरबाइन आपकी कौन सी टरबाइन होती है, पेल्टन व्हील टरबाइन होती है। रिएक्शन टरबाइन की बात करें तो फ्रांसिस एंड कैप्लन को हम लोग रखते हैं जनरली। और देखो टेंजेंशियल फ्लो टरबाइन आपकी पेल्टन टरबाइन होती है। रेडियल फ्लो टरबाइन आपसे पूछा जाता है तो फ्रांसिस टरबाइन होती है। एक्सियल फ्लो टरबाइन पूछा जाता है तो कैप्लन होती है। और मिक्स फ्लो टरबाइन पूछा जाता है तो मॉडर्न फ्रांसिस टरबाइन होती है। तो ये टरबाइन से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसको आप लोग नोट कर लो अच्छे से, जिससे कि आपके एग्जाम्स में गलत ना हो। वेरी गुड, बहुत अच्छे सभी स्टूडेंट्स। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो आप लोगों से बोला गया है the discharge per unit draw down at a well is known as. आप लोगों से बोला गया है अगर discharge per unit draw down में आप लोगों को देखने को मिलता है तो ये यील्ड है, डिस्चार्ज है, कैपेसिटी है या ट्रांसमिसिबिलिटी है। सभी स्टूडेंट्स आंसर्स करें इस क्वेश्चन का। और भाई सभी लोग अपनी प्रेजेंस को भी जरूर मार्क करें और आंसर्स करके बताओ। ये सारे क्वेश्चंस आप लोगों के रिपीट होंगे जब आप लोगों के एग्जाम्स में आएगा। देखो यहाँ पे discharge per unit draw down बोला है, इसका मीनिंग क्या होता है? देखो आप लोगों का क्या है, आपने एक्वीफर में कोई वेल इस तरीके से डग करा तो हम लोगों को क्या देखने को मिलता है, जिस तरीके से आप लोगों ने इसे डग करा तो इसमें से क्या होगा, डिस्चार्ज निकलेगा, डिस्चार्ज आप लोगों का इससे बाहर निकलेगा और ये ड्रॉ डाउन की जो आप लोगों की हाइट होगी ये हमारी बढ़ती जाएगी। इसको हम लोग क्या कह रहे हैं, ड्रॉ डाउन।
अब आप लोगों से बोला गया है जैसे जैसे आप लोगों का डिस्चार्ज यहाँ से निकल रहा है देन हमारा ड्रॉ डाउन में भी देखने को मिल रहा है, तो हम इसे कहते हैं discharge per unit draw down. अब ये वेल के केस में पूछा गया है तो ये क्या कहा जाता है? देखे तो सी के साथ जा रहे हैं काफी लोग, काफी लोग ए आंसर्स कर रहे हैं। देखो यील्ड नहीं आंसर्स करेंगे आप लोग, इसको हम लोग बोलते हैं स्पेसिफिक कैपेसिटी। जब हमारा डिस्चार्ज जैसे जैसे आप लोगों का वाटर इसमें से बाहर होगा वैसे वैसे ये ड्रॉ डाउन की हाइट भी आप लोगों को बढ़ती हुई मिलेगी और इसको कहते हैं स्पेसिफिक कैपेसिटी। और साथ ही साथ अगर हमें अपनी वेल की परफॉर्मेंस को कैलकुलेट करना है, अगर हमें अपनी वेल की परफॉर्मेंस को कैलकुलेट करना है तो performance of a well is measured by specific capacity, क्योंकि जितना ज़्यादा डिस्चार्ज होगा उतना ही हमारे लिए इफेक्टिव है वेल। तो हम लोग क्या कहते हैं कि अगर वेल की परफॉर्मेंस को कैलकुलेट करना है तो भी हमारा क्या होगा, ये स्पेसिफिक कैपेसिटी आंसर जाएगा। क्लियर है यहाँ तक सभी लोगों के साथ? वेरी गुड। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। अब देखो ये बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन, इसको आप लोग फाइव स्टार्स मार्क कर लो। ये ऐसे क्वेश्चन है जो कि एग्जाम्स में डायरेक्ट एक, एक स्टेट सर्विसेज से कॉपी होकर दूसरे में पेस्ट हो जाते हैं। आंसर्स करके बताओ। और देखो भाई साथ ही साथ आप लोग पढ़ते भी रहो, क्योंकि आप देखो आंदोलन बहुत चरम सीमा पर है, तो एग्जाम्स अब वन बाय वन कंडक्ट होने स्टार्ट हो जाएँगे, ठीक है। और ये भी बात बिल्कुल कहें कि कड़वा सच है कि सबकी नौकरी नहीं लगती है, लगेगी उसकी जो मेहनत करेगा और जो बहुत अच्छे से पढ़ रहा होगा। क्लियर है यहाँ तक सभी लोगों को? तो इसीलिए आप लोगों ने उनमें शामिल होना है कि आप लोग हार्डवर्क कर रहे हैं। यहाँ पे आंसर्स क्या जाना चाहिए, इसमें से कौन सा ऐसा फॉर्मूला है जो कि हमारा एप्लीकेबल है छः से पंद्रह मीटर स्पैन के लिए। जहाँ पे हम लोग बात करें तो डब्लू तो है टोटल वेट, एम्पिरिकल फॉर्मूला है, टोटल वेट है केजी पर मीटर स्क्वायर और एल है आप लोगों का क्लियर स्पैन इन मीटर। तो देखना चाहती हूँ कि कौन यहाँ पे किसकी तैयारी एक लेवल ऊपर है। क्या बात है भाई, अमित सिंह तोमर जी का ए आंसर आ रहा है, Ravi Maurya ji A answer, Ravi ji A answer, Pawan ji A answer, बहुत ही शानदार। तो जितने भाई ये ए वाले हैं इनकी तैयारी एक लेवल ऊपर चल रही है, बहुत ही शानदार। आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर ए के साथ, इन्होंने पढ़ के आए हैं देखो सब कुछ। आंसर क्या होगा, फोर फिफ्टीन प्लस एट्टी एल, ये हमारा एक तरीके से कहें कि एम्पिरिकल फॉर्मूला है जिसमें एल आपका क्लियर स्पैन होता है इन मीटर में और डब्ल्यू हम लोग टोटल वेट को कैलकुलेट कर पाते हैं किसमें, अपने ब्रिज ब्रिजेस में। आगे चलें नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ, which of the following excavator is the most suitable for digging under water. ये मैंने बहुत अच्छे से आप लोगों को बताया, इसको गलत नहीं करेंगे आप लोग। ऐसा कौन सा एक्सकेवेटर है जिसको कि अंडर वाटर में हम डिग कर सकते हैं? ये ड्रैग लाइन है, हो है, कैलम सेल है, डीपर सोबल है। सभी स्टूडेंट्स आंसर्स करें इस क्वेश्चन का, सभी लोग आंसर्स करके बताएँ।
आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर क्या जाना चाहिए? चलिए बहुत बढ़िया, चलिए कोई बात नहीं, पढ़ा भी नहीं है तो भी आप लोगों ने आंसर्स मार्क करा, कभी-कभी ऐसा भी करना पड़ता है। अब यहाँ पे करो कि क्या आंसर जाएगा डिगिंग अंडर वाटर के लिए, ऑप्शन नंबर ए बहुत ही बढ़िया, ये भी मैंने आप लोगों को कराया था कि जब हम ड्रैग लाइन की बात करते हैं तो ड्रैग लाइन हमारा कहाँ पे यूज होता है, अंडर वाटर की एक्सकेवेशंस में हम लोग इसे प्रेफर करते हैं। और पावर सोवल क्या होता है, सबसे बेस्ट होता है, ये भी मैंने आपको बताया है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब इस क्वेश्चन को देखते हैं कौन करेक्ट करते हैं। देखो सेक्शन मॉड्यूलस आपका हॉलो सर्कुलर सेक्शन के लिए बोला गया है, एक्सटर्नल डायमीटर हमारा कैपिटल डी है और इंटरनल डायमीटर हमारा स्मॉल डी है। तो आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर क्या जाएगा, तो देखो ऑप्शन नंबर ए के साथ मार्क करोगे। देखो आप यहाँ पे देख सकते हो कि जब हम लोग, जब हम लोग एक सॉलिड का सेक्शन मॉडुलस को फाइंड आउट करते हैं तो पाई बाई थर्टी टू आता है, तो कहीं ना कहीं पाई बाई थर्टी टू इसमें आ रहा है और पाई बाई थर्टी टू इसमें आ रहा है। लेकिन अगर हम बात करें तो अगर हम हॉलो की बात करते हैं तो हमारे पास क्या आता है, डी की पावर फोर माइनस डी की power four upon thirty two D करते हैं। तो आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर क्या जाएगा, सी के साथ जा रहा है, बहुत बढ़िया। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो ऑप्शन नंबर सी आप लोगों का राइट आंसर होगा। तो ये तो मैंने आप लोगों को कराया भी है काफी। आगे चलते हैं, which of the following is not the displacement method, इसमें से ऐसी कौन सी मेथड है जो कि डिस्प्लेसमेंट मेथड नहीं है। ठीक है, आपको पता है कि फोर्स मेथड और डिस्प्लेसमेंट मेथड दो मेथड हमारे पास होती है। आपसे बोला गया है कि इसमें से कौन सी हमारी डिस्प्लेसमेंट मेथड नहीं है। Equilibrium method, column analogy method, moment distribution और कानीस मेथड्स। देखते हैं आप लोग क्या आंसर्स करते हैं नाइन्थ क्वेश्चन का। देखो नाइन्थ में हम लोग बात करें तो equilibrium method, moment distribution methods and Carney's method, ये तीनों मेथड आप लोगों की कौन सी मेथड है, ये हमारी डिस्प्लेसमेंट मेथड है। इसमें जो कॉलम एनालॉगी मेथड है जिसमें हम लोग फाइंड आउट करते हैं कॉलम एनालॉगी में, तो ये आप लोगों की डिस्प्लेसमेंट मेथड नहीं है। तो यहाँ पे जो आप लोगों का करेक्ट आंसर जाएगा वो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। क्लियर है? देखिए काफी लोग बी के साथ थे, वेल डन। दसवें क्वेश्चन के साथ चलते हैं। Loss of stress with time at constant strain is called, ये भी मैंने क्वेश्चन आप लोगों को कराया है। ये रिलैक्सेशन है, क्रीप है, श्रिंकेज है, डक्टिलिटी है। क्या पूछा गया है? कांस्टेंट स्ट्रेन पे आप लोगों को जो भी हमारा स्ट्रेसेस में लॉस देखने को मिल रहा है, किसके रिस्पेक्ट में, टाइम के रिस्पेक्ट में, तो ये क्या है? अब देखो क्रीप की बात अगर हम लोग कह देते हैं तो क्रीप हमारा क्या है, टाइम डिपेंडेंट फिनोमिना है। और टाइम डिपेंडेंट फिनोमिना के मतलब हम लोग क्या कहते हैं, परमानेंट डिफॉर्मेशन हम लोगों को देखने को मिलता है, परमानेंट डिफॉर्मेशन देखने को मिलता है, परमानेंट डिफॉर्मेशन देखने को मिलता है किसकी वजह से, ड्यू टू सस्टेन्ड लोडिंग।
तो आप लोगों से क्या बोला गया है, यहाँ पे क्वेश्चन कुछ और है, तो क्रीप आंसर्स तो बिल्कुल नहीं करेंगे, क्या आंसर जाना चाहिए, तो जो भी क्लास में थे वो सही करेंगे। देखो अभी भी बी आंसर्स कर रहे हो, ऐसा क्यों भाई? उस दिन भी मैंने आप लोगों को क्रीप आंसर्स करा था, आपने मैंने आंसर्स क्या कहा था, रिलैक्सेशन आप लोगों का आंसर जाएगा, क्योंकि हमारे पास क्रीप की बात करें तो ये टाइम डिपेंडेंट है, एक पर्टिकुलर सस्टेन लोडिंग में हम लोगों को जो इफेक्ट देखने को मिलता है उसको क्रीप कहते हैं। रिलैक्सेशन होता है जब हमारा स्ट्रेस में लॉस देखने को मिलता है एक पर्टिकुलर स्ट्रेन में। आंसर ऑप्शन नंबर ए। आगे चलते हैं, देखो रिलैक्सेशन की बात करते हैं तो ये हमारा decrease of the stress with the time, time के साथ हमारे स्ट्रेन में डिक्रीज कर रहा, वहां पे तो परमानेंट डिफॉर्मेशन हो रहा है, यहाँ पे क्या है टाइम के साथ हमारा जो स्ट्रेस है एक कांस्टेंट स्ट्रेन पे हमारा स्ट्रेस क्या कर रहा है, डिक्रीज कर रहा है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। अब देखो बोला गया है फ्लेक्सिबल स्ट्रेंथ हमारी कॉन्क्रीट की क्या होती है, तो सभी लोग आंसर्स करें इस क्वेश्चन को, ठीक है, और सभी लोग अपनी प्रेजेंस को भी जरूर मार्क करें और आंसर्स तो आप लोगों ने करने ही हैं। अब आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर्स क्या जाएगा, देखो ध्यान रखेंगे, अगर हम लोग मॉड्यूलस ऑफ इलास्टिसिटी की बात करते हैं, ईसी की बात करते हैं कंक्रीट के लिए, तो हमारे पास 5000 अंडर रूट ऑफ एफसीके आप लोगों के पास होता है। जब हम एफसीके की बात करते हैं तो ये हमारी कैरेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ ऑफ कंक्रीट है। जब हम फ्लेक्सिबल स्ट्रेंथ की बात करते हैं तो कौन सा आंसर करेक्ट होगा, 5000 अंडर रूट एफसीके, 7000, point seven under root FCK या पॉइंट फाइव। इसको तो कोई भी रॉन्ग नहीं करेंगे, ऑप्शन नंबर सी के साथ। बहुत बढ़िया, तो point seven under root of F C K आप लोगों का राइट आंसर जाएगा फ्लेक्सिबल स्ट्रेंथ में। जब हम एफ सी के की बात करते हैं तो ये क्या है आप लोगों की, ये हमारी कैरेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ है, कैरेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ ऑफ कंक्रीट। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। Maximum area of the compression reinforcement for the beam is, maximum कितना एरिया हमें देखने को मिलता है, क्या आंसर करना चाहिए आप लोगों ने, सभी लोग आंसर्स मार्क करें। आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर क्या जाना चाहिए। देखो आप सभी को पता है, अगर हम मिनिमम एरिया की बात करते हैं तो हम लोग क्या कहते हैं, A S T minimum upon B D is equals to हमारे पास क्या होता है, point eight five into F Y होता है। ध्यान रखेंगे यहाँ पे आप लोगों का पॉइंट एट फाइव आता है जब हम minimum area of the steel calculate कर रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पे क्या पूछा गया है, maximum area of the compression reinforcement, तो क्या आंसर जाना चाहिए आप लोगों का, सभी लोग मार्क करें। Very good, option number A कर रहे हैं, वेरी नाइस। अगर हम ट्वेल्थ क्वेश्चन की बात करते हैं तो हम लोग क्या कहते हैं, four percent of the area, तो answer is option number A आप लोगों का करेक्ट जाएगा। आगे चले नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। In case of column area of longitudinal reinforcement shall not be less than, आप लोगों से बोला गया है अगर हम कॉलम का डिजाइन करते हैं तो ऐसा कौन सा रेनफोर्समेंट है कि इससे कम नहीं होना चाहिए, point six zero, point seven zero, point eight zero या एक परसेंट। सभी स्टूडेंट्स आंसर्स करो, वेरी गुड, बहुत अच्छे।
देखिए आप लोगों के मैं यहाँ पे 20 से 25 सेट मैं कराऊंगी आप लोगों को, और इसके बाद फिर इस वाले सेशन में हम लोग स्टार्ट करेंगे जो यूथ की नई वाली बुक आई है AE की, उसको स्टार्ट करेंगे। वो बहुत इफेक्टिव जाएगी, वो बुक, बुक का सोल्यूशन बहुत इफेक्टिव जाएगा मुझे ऐसा लगता है, क्योंकि उसमें से क्वेश्चंस आने के लिए, क्योंकि मैंने उसकी पीडीएफ फाइल्स देखी थी उसमें काफ़ी अच्छे क्वेश्चंस हैं, तो उसको हम लोग स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो आप लोग इसका आंसर्स करो, क्या करोगे? ऑप्शन नंबर सी, बहुत अच्छे। आप लोगों को पता है अगर हम लोग बात करते हैं किसकी, कॉलम की बात करते हैं, तो मिनिमम कितना रेनफोर्समेंट होता है? 0.8% और मैक्सिमम कितना होता है? 6% होता है। तो मिनिमम कितना होता है? 0.8% होता है। तो आपसे बोला गया shall not be less than, किससे कम नहीं होना चाहिए, तो 0.8% आपका राइट आंसर जाएगा। आगे चलते हैं 14 पे। Minimum pitch of the rivet shall not be less than, minimum कितनी पिच होती है? आंसर्स करोगे ऑप्शन नंबर ए के साथ, बी के साथ, सी के साथ या डी के साथ। सभी स्टूडेंट्स आंसर्स करो, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ, very good, well done, keep it up. कितना होगा minimum pitch of the rivets? ये तो बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया। Answer is 2.5 into D, option number C आप लोगों का करेक्ट आंसर। 15 में चलते हैं। आपसे बोला गया प्लास्टिसिटी इंडेक्स 0 है तो सॉइल हमारी कौन सी होगी? आपको पता है अगर आईपी की वैल्यू अगर 0 आ गई तो आप लोगों के पास सॉइल किस तरीके की होगी। देखो AE में भी कोई टफ नहीं आना है, मॉडरेट लेवल के ज़्यादा क्वेश्चंस होंगे और 10 से 20 क्वेश्चन ऐसे होंगे जो कि थोड़े से टफ लेवल के होंगे। क्लियर है? तो आप लोगों को पहले तो मॉडरेट क्वेश्चंस में क्या करनी है, बहुत एक्यूरेसी अपनी बनानी है, जिससे कि जितने क्वेश्चन करके आओ सारे के सारे करेक्ट हो। आंसर क्या जाएगा? अगर आईपी प्लास्टिसिटी इंडेक्स हमारा 0 हो गया तो इसका मतलब हमारी क्या है, हमारी सैंड है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट करोगे, ठीक है। एक बात ध्यान रखेंगे, आईपी अगर हमारा liquid limit minus plastic limit होता है, सपोज प्लास्टिक लिमिट की वैल्यू आप लोगों की लिक्विड लिमिट से ज़्यादा हो गई और आपकी आईपी की वैल्यू नेगेटिव आ गई, और नेगेटिव वैल्यू को हम लोग कभी नहीं लेते हैं, इसीलिए इसका आंसर क्या जाता है, 0 इसका आंसर होता है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। वेस्टरगार्ड एनालिसिस है स्ट्रेस डिस्ट्रीब्यूशन के लिए, इन्होंने कौन सी सॉइल को माना था? वेस्टरगार्ड ने सैंडी सॉइल एज्यूम करा था, क्ले सॉइल करा था, स्ट्रेटिफाइड करा था या सिल्टी सॉइल करा था। अगर हम वेस्टरगार्ड की बात करते हैं तो जनरली ये एनालिसिस आप लोगों ने देखा होगा रिजिड पेमेंट्स में। वेस्टरगार्ड की अगर हम बात करें तो वेस्टरगार्ड का रिजिड पेमेंट में मैं आपको नेम से एक कोई दूसरी चीज लिंक करा रही हूँ कि रिजिड पेमेंट का अगर हम एनालिसिस की बात करते हैं तो वेस्टरगार्ड हम लोग कहते हैं। क्लियर है? यहाँ पे पूछा गया है कि हम लोगों ने सॉइल को क्या एज्यूम करा था जब वेस्टरगार्ड एनालिसिस करा था। वेरी गुड भाई, अदनान जी, सौमिक जी, उर्वशी जी, अजय जी, यशवंत जी, प्रियंका जी, दिनेश जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स कर रहे हैं। Very good, well done. And सभी लोग अपनी प्रेजेंस को भी जरूर मार्क करें।
आप लोग क्या आंसर्स करोगे? स्ट्रेटिफाइड सॉइल, बहुत अच्छे। ऑप्शन नंबर सी आप लोगों का करेक्ट आंसर जाएगा। 17 पे चलते हैं। Fundamental natural period for vibration of steel frame building is very very important. देखो यही क्वेश्चंस हैं, इन क्वेश्चंस को भी कर ले जाओ, बस यही हैं जो टफ लेवल के क्वेश्चन हैं जो कि कभी देखे नहीं हैं। तो आप लोगों के अकॉर्डिंग देखो ये कहाँ की बात हो रही है, एक आप लोगों के बीटेक में सिस्मोलॉजी का सब्जेक्ट था, अर्थक्वेक एंड सिस्मोलॉजी, तो वहाँ से क्वेश्चंस डाल दिया। पेपर को टफ करने के लिए यही करना है कि किसी भी सब्जेक्ट से डाल देना है। तो आप लोगों को बोला गया फंडामेंटल नेचुरल पीरियड, अगर हम नेचुरल पीरियड टी की बात करते हैं तो इसका कौन सा हमारे पास इंपेरिकल फॉर्मूला आता है जिससे कि हम लोग कैलकुलेट कर पाते हैं टी को। तो हमारे पास एच तो हो गया हाइट ऑफ द बिल्डिंग, तो आप लोगों के अकॉर्डिंग कौन सा एम्पेरिकल फॉर्मूला है, देखते हैं कौन यहाँ पे आंसर्स मार्क करते हैं। क्या बात है भाई, वेरी गुड। 17 का देखें तो अ, सभी लोग क्या आंसर्स कर रहे हैं, देखें तो किसका तुक्का लगता है। देखो भाई सोविक जी का, यशवंत जी बी आंसर्स के साथ, very good, well done, keep it up. Answer जाएगा ऑप्शन नंबर बी। कभी कभी तुक्के भी करेक्ट लगते हैं। Option number B correct answer होगा। ये ध्यान रखेंगे, अगर हम लोगों से आज देख लिया क्वेश्चन तो एग्जाम में अगर आ गया ये कॉपी पेस्ट होके तो इसको गलत नहीं करना है। टी आप लोगों का क्या हो गया, नेचुरल पीरियड हो गया, और 0.085 इंटू एच की पावर 0.75 और एच हमारी height of the building. Answer option number B. 18 के साथ चलते हैं, 18 में देखते हैं कौन करेक्ट आंसर्स करते हैं। बोला गया है सेफ बियरिंग कैपेसिटी कैलकुलेट करके बताओ, तो आप लोगों के अकॉर्डिंग कौन सा आंसर्स यहाँ पे राइट होगा। सभी स्टूडेंट्स आंसर्स करें। चलिए भाई बहुत अच्छे, जिन्होंने तुक्का नहीं मारा, ठीक है, तुक्का मारने में भी आप लोगों को लगता है कि ऐसा कैसे कह दिया, ये तो हमें आता था, ठीक है, तो चलो आपको आता था तो बहुत अच्छी बात है। अब इस क्वेश्चन में आप लोग क्या आंसर्स करोगे, देखो आपको सबको पता है कि क्यू, क्यू यू की अगर हम लोग बात करते हैं तो क्यू यू आप लोगों का क्या रहता है, अगर हम कहें कि ये हमारी अल्टीमेट बियरिंग पावर है, ये हमारी अल्टीमेट बियरिंग पावर है। आपसे बोला गया है कि सेफ बियरिंग कैपेसिटी को कैसे कैलकुलेट करोगे, तो क्या आंसर जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। बहुत अच्छे। देखो अगर हम यहाँ से नेट अल्टीमेट बियरिंग कैपेसिटी की बात करें या हम लोग यहाँ से आप क्यू एन एस की बात करते हैं, सीधा सेफ बियरिंग कैपेसिटी की बात करें तो हम लोग क्या कह देंगे, Q U upon factor of safety कह देंगे। इसका मतलब हम लोग ये कह सकते हैं कि ultimate bearing power upon factor of safety. Option number B correct answer जाएगा। देखो और ऑप्शन कैसे नहीं हो सकते हैं, अल्टीमेट टेंसाइल स्ट्रेंथ की तो बात ही नहीं आई। जब भी सॉइल की बात करते हैं तो एक शेयर स्ट्रेंथ से बात करते हैं, क्योंकि शेयर स्ट्रेंथ में अल्टीमेट बियरिंग पावर की बात होती है, और साथ ही साथ या तो हम सेटलमेंट की बात करते हैं। कॉम्प्रेसिव स्ट्रेंथ की भी यहाँ पे बात नहीं करते, नॉर्मल स्ट्रेंथ की भी नहीं। तो ultimate bearing power upon factor of safety. आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ।
The relation between the intensity of the wind P और वेलोसिटी आप लोगों की वी है, P और वी के बीच में क्या रिलेशन आप लोगों का होता है? सभी लोग आंसर्स करें कि P directly हमारा, अगर हम बात करें pressure is directly proportional to velocity होता है, या pressure is directly proportional to V की पावर वन बाई टू, ये आप लोगों का वन बाई टू है और ये हमारा वी स्क्वायर है, ये वन अपॉन वी है, ये वी है। तो आप लोगों के अकॉर्डिंग विंड प्रेशर और वेलोसिटी में क्या रिलेशन होता है? सभी स्टूडेंट्स आंसर्स करें और सभी लोग अपनी प्रेजेंस को भी जरूर मार्क करें। और ये AE के पेपर्स में जो इस तरीके के क्वेश्चंस आ रहे हैं ये आप लोगों की एग्जाम्स में बहुत हेल्प करेंगे। 19 में क्या मार्क करना चाहिए? डी आंसर्स के साथ, बहुत ही बढ़िया। Pressure is directly proportional to velocity आप लोगों का होता है, P is directly proportional to V square. Twenty पे चलते हैं। आपसे बोला गया है to get the precise location of a point using GPS। अगर हम ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम से हम लोग क्या कर रहे हैं, जीपीएस किस लिए होता है? किसी भी पोजीशन को लोकेट करने के लिए होता है। अब आपसे पूछा गया है कि मिनिमम कितनी सैटेलाइट होनी चाहिए कि हम किसी की पोजीशन को आइडेंटिफाई कर सकें। तो तीन होनी चाहिए, चार होनी चाहिए, पांच होनी चाहिए या दो होनी चाहिए। आपको ये भी पता है अगर हम जीपीएस की बात करते हैं तो जीपीएस में टोटल नंबर ऑफ सैटेलाइट्स हमारी कितनी होती है? टोटल नंबर ऑफ सैटेलाइट्स हमारी 24 होती है। लेकिन आप लोगों से पूछा गया है कि मिनिमम कितनी नंबर ऑफ सैटेलाइट्स होगी तो भी हम लोगों को पोजीशन हमारी आइडेंटिफाई हो जाएगी। सभी लोग आंसर्स करें ऑप्शन नंबर बी, बहुत ही शानदार आंसर्स, चार हमारा यहाँ पे राइट आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर बी। आप लोगों को पता होना चाहिए कि अगर हम कहें कि लोकेशंस को लोकेट कर रहे हैं तो हमारी मिनिमम सैटेलाइट्स चार होनी चाहिए। 21 पे चलते हैं। When the water content in a soil at just at which just shear strength develops is called। आप लोगों से बोला गया है ऐसा कौन सा वाटर कंटेंट होता है जहां से हम लोग कहते हैं कि सॉइल अपनी शेयर स्ट्रेंथ को डेवलप करना स्टार्ट कर रही है। तो देखो आप लोग अगर इसका देखेंगे, अगर हम वॉल्यूम और इसके बारे में बात करें, ये वॉल्यूम हो गया, ये आपका वाटर कंटेंट हो गया। तो हम लोग क्या देखते हैं, इस तरीके से हम लोग डिफरेंट डिफरेंट स्टेट को देखते हैं। तो यहाँ पे हमारी लिक्विड स्टेट आ जाती है और यहाँ पे आप लोगों की लिक्विड लिमिट आ जाती है, यहाँ पे आप लोगों की प्लास्टिक स्टेट आ जाती है और यहाँ पे आप लोगों की प्लास्टिक लिमिट आ जाती है, यहाँ पे आप लोगों की श्रिंकेज आ जाती है, यहाँ पे हमारा सेमी सॉलिड आ जाता है और यहाँ पे आप लोगों का सॉलिड आ जाता है। एक बात ध्यान रखेंगे, ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है कि लिक्विड लिमिट क्या होती है। ध्यान रखेंगे जो ये लिक्विड लिमिट है ये लिक्विड स्टेट और प्लास्टिक स्टेट के बीच का है। इसी तरीके से ये प्लास्टिक लिमिट प्लास्टिक और सेमी सॉलिड का है। काफी लोग गलत करते हैं इसमें, तो ध्यान रखेंगे लिक्विड स्टेट यहाँ पे होती है आप लोगों की। क्लियर है? अब आपसे पूछा गया है कि आप ये भी देखेंगे कि जैसे जैसे हम लोग इस तरीके से बढ़ रहे हैं तो हमारा क्या हो रहा है, आपका वाटर कंटेंट बढ़ रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं हमारी शेयर स्ट्रेंथ यहाँ पे लूज होती है।
तो अगर हम बात करें शेयर स्ट्रेंथ कैसे बढ़ती है तो लिक्विड से अगर हमारा प्लास्टिक प्लास्टिक से सेमी सॉलिड में आता है तो हमारी सॉइल की स्ट्रेंथ क्या होती है? शेयर स्ट्रेंथ बढ़ती है। तो यहाँ पे आपसे पूछा गया है, ऐसा कौन सा वाटर कंटेंट है जहाँ पे शेयर स्ट्रेंथ डेवलप हो रही है? तो आंसर्स करें आप लोग ऑप्शन नंबर ए, बहुत ही शानदार। लिक्विड लिमिट आप लोगों का यहाँ पे करेक्ट आंसर जाएगा। It means option number A आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। ध्यान रखेंगे, अगर हम कंसिस्टेंसी की बात करते हैं, एक और पॉइंट यहाँ पे ध्यान आया, अगर हम कंसिस्टेंसी की बात करते हैं तो कंसिस्टेंसी हमारा डायरेक्टली रिलेटेड होता है हमारी सॉइल की शेयर स्ट्रेंथ से। और जब हम बात करते हैं कंसिस्टेंसी लिमिट, जब हम लोग बात करते हैं कंसिस्टेंसी लिमिट, तो कंसिस्टेंसी लिमिट हमारी डायरेक्टली लिंक करती है वाटर कंटेंट से। वेरी गुड भाई, सभी स्टूडेंट्स अपनी प्रेजेंस को जरूर मार्क करें। वेरी गुड, वेल डन। आगे चलते हैं 22 के साथ। आपसे बोला गया है ऐसी लाइन जो कि हमारी नॉर्मल है किसके, प्लम्ब लाइन के, इसको हम लोग हॉरिजॉन्टल लाइन कहते हैं, वर्टिकल कहते हो, डेटम लाइन कहते हैं या लेवल लाइन कहते हैं। सभी स्टूडेंट्स आंसर्स करें इस क्वेश्चन का कि आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर क्या जाना चाहिए। Option number D level line के साथ जा रहे हैं आप लोग। देखो अगर हम बात करते हैं कि वो लाइन जो हमारी, अगर हम प्लम लाइन के परपेंडिकुलर की बात करें, वो लाइन जो हमारी नॉर्मल है उसको हम लोग क्या नाम देते हैं, लेवल लाइन हम उसे कहते हैं। तो काफ़ी लोग ऑप्शन नंबर डी के साथ, मैक्सिमम ऑप्शन नंबर डी के साथ ही है, तो आंसर लेवल लाइन के साथ जाएगा। 23 पे चलते हैं। आपसे बोला गया ये बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन, इसको भी फाइव स्टार्स मार्क कर लो। आपसे बोला गया ऐसी गैसेस जिसको कि हम लोग इनकम्प्रेसिबल कंसीडर करते हैं, तो हमारा मैक नंबर क्या होना चाहिए? सभी लोग आंसर्स करके बताएं इस क्वेश्चन को। आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर क्या जाना चाहिए? देखिए तो डी भी आ रहा है, सी भी आ रहा है। देखो यही मिस्टेक्स होती है इस क्वेश्चन में 23 में, तो काफ़ी लोग ए के साथ हैं। 23 में अगर हम बात करते हैं तो देखो मैक नंबर की भी एक बहुत बड़ी कहानी है। अगर हम लेस देन पॉइंट थ्री या हम इक्वल्स टू पॉइंट थ्री के साथ जाते हैं तो हम लोग कहते हैं ये इनकम्प्रेसिबल होता है। हमारी जो गैस को अगर हम कंसीडर कर रहे हैं तो हम उसे इनकम्प्रेसिबल करते हैं। इसी तरीके से अगर पॉइंट थ्री से वन पे होता है तो हम इसे सबसोनिक में नाम देते हैं। हम इसे क्या कहते हैं, सबसोनिक आप लोग इसे कहते हैं। इसी तरीके से वन से सिक्स में होता है तो इसे हम लोग फिर सुपरसोनिक नाम देते हैं। और इसी तरीके से ग्रेटर देन सिक्स होता है तो हम इसे हाइपरसोनिक कहते हैं।
तो आप लोगों का आंसर क्या जाएगा? Equals to point three. Answer option number C के साथ जाना चाहिए। देखो कुछ लोग डी कर रहे हैं, कुछ लोग ए कर रहे हैं, लेकिन आंसर कौन सा करेक्ट है यहाँ पे? देखो ए का पेपर है तो थोड़ा तो अच्छा पेपर है ही। आंसर ऑप्शन नंबर सी करोगे, डी नहीं जाएगा। आगे चलें नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। The condition of the stable equilibrium for a floating body. Floating body को कब हम लोग कहेंगे कि हमारा जो कंडीशंस है वो स्टेबल है? तो सभी लोग आंसर्स करो इस क्वेश्चन का। बुक में तो पॉइंट टू दिया है। देखिए कमीशंस ने तो यहाँ पे पॉइंट थ्री को फाइनलाइज करा है। कौन सी बुक से पढ़ा है आप लोगों ने, आप उसका स्क्रीनशॉट भेजना, then मैं उसको फिर देखूंगी। इस क्वेश्चन को आंसर्स करो। देखिए तो सी आंसर्स के साथ जा रहे हैं आप लोग, बहुत अच्छे। Meta centre is above the centre of gravity. M हमारा क्या होना चाहिए? जी से ऊपर होना चाहिए। इस कंडीशंस को हम लोग स्टेबल कंडीशंस कहते हैं। जैसे कि हम लोग देख भी लेते हैं, स्टेबल इक्विलिब्रियम हम लोग तब कहते हैं जब हमारा जो पॉइंट है एम वो क्या रहता है? अबव जी रहता है। जैसे कि हम लोग देख रहे हैं जो हमारा मेटा सेंटर होगा वो अगर जी से ऊपर है तो हम उसे स्टेबल कहते हैं। अनस्टेबल हम तब कहते हैं जब हमारा जो पॉइंट एम है वो हमारे जी के नीचे रहता है। न्यूट्रल हम तब कहते हैं जब एम एंड जी दोनों हमारे कोइंसाइड करते हैं। सही है, तो आंसर क्या जाना चाहिए? ऑप्शन नंबर सी के साथ आगे चलते हैं। If the velocity, pressure, density, etc changes at a point with respect to time, तो ये हमारा कौन सा फ्लो कहलाता है? यूनिफॉर्म, कंप्रेसिबल, अनस्टेडी, इनकम्प्रेसिबल। तो सभी लोग आंसर्स करें इस क्वेश्चन को। आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर क्या जाना चाहिए? देखो आप लोगों को पता है अगर हम वेलोसिटी, प्रेशर और डेंसिटी की बात करें, ये हमारी क्या हो रही है? वेलोसिटी, प्रेशर और डेंसिटी, ये क्या हो रही है? टाइम के रिस्पेक्ट में चेंज हो रही है और एक पर्टिकुलर, एक पर्टिकुलर जगह पे बात करी जा रही है, एक पर्टिकुलर पॉइंट पे बात की जा रही है। तो क्या आंसर जाएगा? यूनिफॉर्म, कंप्रेसिबल, अनस्टेडी, इनकम्प्रेसिबल। देखो कंप्रेसिबल, इनकम्प्रेसिबल की अगर बात होती है तो इनकम्प्रेसिबल में हम लोग कहते हैं कि डेंसिटी आप लोगों की कांस्टेंट है, कंप्रेसिबल में कहते हैं डेंसिटी चेंजेस हो रही है, यूनिफॉर्म में हम लोग कहते हैं विथ रिस्पेक्ट टू स्पेस हमारी आपकी जो भी फ्लो की वेलोसिटी, प्रेशर, डेंसिटी है ये चेंज हो रही है। तो आंसर क्या जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। बहुत अच्छे, अनस्टेडी फ्लो आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। आगे चलते हैं 26 के साथ। आप देखते हैं इसको कौन करेक्ट करते हैं। एटोमोमीटर की बात हो रही है, इसको हम लोग क्या फाइंड आउट करने के लिए करते हैं? इवेपोरेशन, ट्रांसपिरेशन, इवेपोट्रांसपिरेशन या ऑल ऑफ दी अबव।
बहुत अच्छे, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ। अब इस क्वेश्चन को आंसर्स करके बताओ कि एटोमोमीटर आप लोगों का क्या मेजर करता है। तो यहाँ पे मैं देख रही हूँ सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ। आप लोग आंसर्स करें ऑप्शन नंबर सी के साथ, इवेपोट्रांसपिरेशन। 26 में सभी लोग आंसर्स करके बताएं कि आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर जाना चाहिए। देखो एटोमोमीटर कह दें आप लोग या इवेपोरीमीटर कह दें, एटोमोमीटर कह दो या इवेपोरीमीटर कह दो, बात एक ही है। अब पूछा गया है कि एटोमोमीटर किससे यूज होता है, तो आप लोग क्या आंसर्स करोगे? देखिए तो यहाँ पे बी आंसर्स कर रहे हैं, कुछ सी आंसर्स कर रहे हैं, कुछ डी कर रहे हैं। क्या आंसर्स करोगे भाई? बी तो ट्रांसपिरेशन की अगर हम बात करते हैं तो फाइटोमीटर्स आप लोगों का जाता है, तो एटोमोमीटर्स का आंसर जाना चाहिए इवेपोरेशन को मेजर करने के लिए। Option number A right answer होगा। इसको फाइव स्टार्स मार्क करोगे, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि एटोमोमीटर किस लिए यूज होता है। अब देखो अगर हम लोग बात करते हैं एटोमोमीटर को ही हम लोग क्या कहते हैं, इवेपोरीमीटर कहते हैं। और ये हमारा एक साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट होता है जिससे कि हम लोग रेट ऑफ वाटर इवेपोरेशन, कितना हमारा पानी में, कितना हमारा पानी इवेपोरेट हुआ है, इसको फाइंड आउट करता है। तो आंसर्स क्या जाना चाहिए? आंसर जाएगा इवेपोरेशन। क्लियर है यहाँ तक सभी लोगों को? तो 26 में आंसर्स क्या करोगे? Option number A. पेन होता है ना मैम, अब देखो पेन तो होता ही है, अब कोई दूसरा इंस्ट्रूमेंट नहीं हो सकता। आंसर्स क्या करोगे? इवेपोरेशन। आगे चलें नेक्स्ट क्वेश्चन। अब देखते हैं इस क्वेश्चन को कौन करेक्ट करके बताते हैं। बीवर डैम किस टाइप के डैम होते हैं? अगर हम डैम के डिफरेंट डिफरेंट क्लासिफिकेशंस करते हैं तो उसमें एक बीवर डैम आता है, इसको भी फाइव स्टार्स करोगे, ये बिल्कुल नया क्वेश्चन है। अब देखते हैं इस नए क्वेश्चंस में कौन यहाँ पे करेक्ट आंसर्स करके बताते हैं कि बीवर डैम हमारा किस टाइप का डैम होता है। अर्दन डैम होता है, बटरेस टाइप का डैम होता है, स्टील होता है या टिम्बर के साथ आप लोग आंसर्स करोगे। यस, इवेपोरेशन के लिए पेन होता है और एटोमोमीटर भी होता है, इसी को हम लोग इवेपोरीमीटर भी कहते हैं। अब इस क्वेश्चन में आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर जाना चाहिए? वेरी गुड भाई, एफ जे उत्तराखंड जी का सबसे पहले आंसर आ रहा है ऑप्शन नंबर सी, बाकी लोग बी आंसर्स कर रहे हैं। क्या आंसर्स करना चाहिए 27 में? देखो बीवर डैम की बात करते हैं तो आंसर जाएगा ये एक प्रकार का टिम्बर डैम होता है। कहने का मतलब टिम्बर से बनाया जाता है जिसे कि आप लोग क्या कर सकें, ठीक है। एक या हम लोग ये भी कह सकते हैं एक तरीके से आप लोग एक जगह से दूसरी जगह में भी देखना, बीवर डैम को आप लोग देखोगे तो ये हमारा क्या देखने को मिलता है, टिम्बर से बनाया हुआ डैम देखने को मिलता है। तो answer is option number C. Basically बहुत ही टेम्परेरी पर्पस के लिए बनाया जाता है। 28 पे चलते हैं। According to the direction of flow through the runner, अगर हम रनर की डायरेक्शन की बात करते हैं तो पेल्टन टरबाइन हमारी कैसी टरबाइन है? अभी मैंने आप लोगों को बताया था, अब इसको कोई भी गलत नहीं करेंगे। टेंजेंशियल में आंसर्स मार्क करोगे, रेडियल में, एक्सिल में, मिक्स फ्लो टरबाइन में।
सभी लोग आंसर्स करें। वेरी गुड सुरजीत सिंह जी, उर्वशी जी, प्रियंका जी, यशवंत जी, पायल चौधरी जी, पीयूष जी, सभी लोग बहुत बेहतरीन आंसर्स के साथ। अब आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर्स क्या जाना चाहिए? देखो, ध्यान रखेंगे, अगर हम टर्बाइन की बात करते हैं तो आपकी जो टेंजेंशियल फ्लो टर्बाइन है ये हमारी कौन सी टरबाइन होती है? पेल्टन टरबाइन होती है। अगर हम कैपलन की बात करते हैं तो कैपलन हमारी कौन सी टरबाइन होती है? एक्सियली फ्लो इम्पल्स टरबाइन होती है। और मिक्स फ्लो की आप लोगों की जो मॉडर्न फ्रांसिस टरबाइन होती है, जनरली हमको, हम उसको मिक्स फ्लो की टरबाइन कहते हैं। ओल्ड फ्रांसिस को हम लोग रेडियल फ्लो की इम्पल्स टरबाइन कहते हैं। तो आप लोगों के अकॉर्डिंग अब आंसर्स क्या जाना चाहिए? सभी लोग ऑप्शन नंबर ए के साथ बहुत ही बढ़िया। टेंजेंशियल फ्लो इम्पल्स टरबाइन आप लोगों का राइट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट। अब देखो, हम लोग यहाँ पे देख भी लेते हैं कि इम्पल्स टरबाइन को हम लोग कौन सी टरबाइन कहते हैं? पेल्टन व्हील की टरबाइन कहते हैं, जिसको कि हाई हेड और लो रेट ऑफ फ्लो इसका रहता है। इसी तरीके से रिएक्शन टरबाइन में हम बात करते हैं तो फ्रांसिस आती है। और कैपलन की बात करते हैं तो कैपलन की और अगर हम direction of the flow through runner से बात करें तो कैपलन टरबाइन हमारी एक्सियल फ्लो टरबाइन होती है। मॉडर्न फ्रांसिस टरबाइन जो आप नई आप लोगों की मॉडर्न फ्रांसिस टरबाइन आई है, इसको हम लोग मिक्स फ्लो टरबाइन कहते हैं। आगे चलें नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। बहुत अच्छे, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ। अब आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर्स क्या जाना चाहिए? अब देखो, ये क्वेश्चन तो मैंने बहुत बार करा दिया है। टाइप ऑफ द जंप आप लोगों को दिया गया है, फ्राउडी नंबर आपका 4.5 से 9 के बीच में है। तो आप लोगों के अकॉर्डिंग कौन सी जंप है ये? स्टेडी है, स्ट्रॉन्ग है, अनड्यूलर है, ऑसिलेटिंग है। अब देखने वाली बात है कि इसको कौन करेक्ट करके बताते हैं। ये जंप का क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है ए के स्टेट सर्विसेज एग्जाम्स में, सब में आप लोगों को ये जंप का क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा। ऑप्शन नंबर ए कर रहे हैं, देखो बहुत ही फास्ट आंसर्स आया। देखो 1.7 से लेस की अगर हम बात करते हैं तो हमारी कौन सी जंप है? अनड्यूलर जंप है। 1.7 से 2.5 की बात करते हैं तो कौन सी जंप है? हमारी वीक जंप है। अगर हम लोग 2.5 से 4.5 की बात करते हैं तो कौन सी जंप है? ऑसिलेटिंग जंप है। आ, इसी तरीके से 4.5 से लेके 4.5 से लेके 9 की बात करते हैं तो कौन सी जंप है? स्टेडी जंप है। और ग्रेटर देन 9 की बात करते हैं तो कौन सी जंप है? स्ट्रॉन्ग जंप है। तो आंसर स्टेडी के साथ जाएगा। ऑप्शन नंबर ए आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। Very good, well done कैपिटा, बहुत अच्छे शानदार आंसर्स के साथ थर्टी पे चलते हैं। अब देखो आप लोगों से बोला गया कैरल क्रॉप्स, कहने का मतलब जो हमारे अनाज होते हैं, जो हमारे अनाज कहने का मतलब आप लोगों के गेहूं, ठीक है, गेहूं और चावल जो होते हैं आप लोगों के लिए, इसके लिए हम लोग कौन सी इरिगेशंस को यूज़ करते हैं? फ्री फ्लडिंग को यूज़ करते हो, चेक फ्लडिंग को यूज़ करते हैं, फरो मेथड्स को यूज़ करते हैं या स्प्रिंकलर को यूज़ करते हैं। अब देखने वाली बात है कि इसको कौन करेक्ट करके बताते हैं।
सभी लोग आंसर्स करके बताएँ। देखो आप लोगों ने आंसर्स मार्क करना है, क्योंकि जब आप लोग रॉन्ग करते हैं तो एग्जाम में जरूर करेक्ट होता है। अब आप लोगों के अकॉर्डिंग यहाँ पे क्या आंसर जाना चाहिए। देखें तो यहाँ पे चेक के साथ जा रहे हैं और काफ़ी लोग फ्री के साथ जा रहे हैं। अगर हम बात करें तो आंसर जाएगा चेक फ्लडिंग के साथ। चेक फ्लडिंग के बारे में बताने की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए, सबको पता है। हमारे क्या देखने को मिलती है, ये हमारी मेन डिचेस होती हैं। मेन डिचेस का मतलब होता है कि ये हमारे परमानेंट चैनल्स होते हैं। इनमें हमारी कुछ कुछ ओपनिंग्स होती हैं, कुछ कुछ ओपनिंग्स होती हैं और इसके बाद हमारी सब्सिडरी डिचेस होती हैं। इसके बाद सब्सिडरी डिचेस में भी हम लोगों को क्या देखने को मिलता है, हमारे लीव्स होते हैं, जिससे कि हम लोग कहते हैं मिट्टी की जो हमारी क्या होती है, मेड टाइप की होती है, ठीक है, ये भी आप लोगों की होती है। तो हम लोग क्या करते हैं, पूरा जो भी हमारा लैंड होता है उसको हम लोग चेक में डिवाइड कर लेते हैं। तो यहाँ पे आंसर्स क्या जाएगा, चेक मेथड जाएगा। फ्री फ्लडिंग को आंसर्स नहीं मार्क करेंगे आप लोग, फ्री फ्लडिंग को यूज़ नहीं करते, जनरली हम लोग चेक फ्लडिंग के साथ जाते हैं, क्योंकि चेक फ्लडिंग की बात करें तो काफ़ी एफिशिएंट भी है और आप लोगों को ज़्यादा इसमें लेबर्स की भी रिक्वायरमेंट नहीं होती है, आराम से चेक फ्लडिंग बन जाती है। आगे चलें नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। अब इस क्वेश्चन को आंसर्स करके बताओ। देखो आप लोगों से बोला गया है कि जो हमारी अनड्यूलेटिंग सैंडी फील्ड्स है, कहने का मतलब उबड़ खाबड़ देखने को मिल रहा है, ऐसी कौन सी मेथड है जो कि आप लोग एडॉप्ट करोगे उबड़ खाबड़ के लिए। अनड्यूलेटिंग का मतलब क्या होता है, उबड़ खाबड़। तो आप लोगों से बोला गया है ऐसी मेथड के लिए, इसके लिए हमारे पास कौन सी इरिगेशन की बेस्ट मेथड है, स्प्रिंकलर है, फ्री है, चेक है या फरो मेथड के साथ आप लोग जाओगे। देखो आसान चीज़ें जैस जनरली भूल जाते हैं क्योंकि हम लोग रिवाइज नहीं करते हैं, इसीलिए आप लोग अब देखो जितने भी आप लोग के डेटा हैं, ठीक है, सिविल के जितने भी डेटा हैं उसकी प्रॉपर एक नोट्स कॉपी बनाओ, डेली डेली आप लोग देखोगे और एग्जाम से पहले तो बहुत अच्छे से पढ़ के ले जाना है, मतलब रिवाइज बहुत अच्छे से करना है, क्योंकि जो लास्ट का सपोज अगर नवंबर में अक्टूबर में एग्जाम्स होता है तो सितंबर में आप लोगों ने फुली फोकस रखना है रिविजन में, ठीक है, वही लास्ट का जो एक मंथ होता है वही बहुत क्रूशियल रोल प्ले करता है। आंसर्स करें ए, बहुत अच्छे। स्प्रिंकलर मेथड की अगर हम लोग बात करते हैं तो स्प्रिंकलर मेथड्स में हम लोग क्या करते हैं, उबड़ खाबड़ हिली एरियाज कह सकते हैं। तो वाटर हम लोग कैसे अप्लाई कर रहे हैं, in the form of spray, in the form of spray हम लोग क्या करते हैं, वाटर को अप्लाई करते हैं in the form of spray. और अगर आप लोगों से बोला जाता है इसके लिए हमें एफिशिएंसी कितनी देखने को मिलती है, तो हम लोग कहते हैं 80% हमारी एफिशिएंसी होती है, क्योंकि सीपेज लॉसेस तो इसमें नेग्लिजिबल होते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं इवेपोरेशन लॉसेस हम लोगों को देखने को मिलते हैं। 32 पे चलते हैं। इन्फिल्ट्रेशन कैपेसिटी के बारे में पूछा गया है, ये हमारा एक कांस्टेंट फैक्टर होता है, टाइम के साथ चेंज होता है, लोकेशन के साथ चेंज होता है, या टाइम और लोकेशन दोनों के साथ चेंज होता है। सभी लोग आंसर जरूर करें।
बहुत अच्छे। मानू राजपूत जी, अजय जी, सनोज कुमार जी, प्रियंका जी, पीयूष जी, ज्योति जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ। तांडव गुरु जी बहुत बढ़िया, यशवंत जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स कर रहे हैं, वेरी गुड, वेल डन। अब आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर्स क्या जाएगा? इन्फिल्ट्रेशन कैपेसिटी की अगर हम बात करते हैं कि हमारे सॉइल की कितनी कैपेसिटी है पानी को इन्फिल्ट्रेट करने की, तो हम लोग क्या कहते हैं, जैसे टाइम और लोकेशन के साथ किस तरीके की लोकेशन है, कैसी वहाँ पे सॉइल है, इस पे भी डिपेंड करता है, और टाइम के साथ भी आपका चेंज रहता है कि टाइम कौन सा है, ठीक है। इसलिए आप लोगों का अगर हम इन्फिल्ट्रेशन कैपेसिटी की बात करें तो आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर डी के साथ। आगे चलते हैं। The main function of the surge tanks that are connected to the penstock to the power house. आप लोगों से बोला गया है कि जो हमारा आपका क्या होता है, हाइड्रो पावर की हम बात करें, उसकी बात करें तो उसमें हम लोगों को डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें देखने को मिलती है। रिजर्वायर्स देखने को मिलते हैं, पेनस्टॉक्स देखने को मिलता है, ठीक है, सर्ज टैंक देखने को मिलता है, तब जाके हमारी क्या होती है, आप लोगों की बिजली बनती है टरबाइन में। तो ये सारा जो आप लोगों का हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट होता है उसमें आप लोगों से बोला गया है कि हम जब सर्ज टैंक को यूज़ करते हैं तो सर्ज टैंक का क्या मेन फंक्शन होता है। आंसर्स करें सभी लोग, और सभी स्टूडेंट्स अच्छे से आंसर्स करें और हमेशा पॉजिटिव रहना है आप लोगों ने, बिल्कुल नेगेटिव नहीं सोचना है। अब आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर जाएगा, देखिए तो ऑप्शन नंबर डी के साथ जा रहे हो, बहुत ही अच्छा। Provide protection against the water hammer, कहने का मतलब जो भी हमारा वाटर हैमर प्रेशर्स होता है उसको हमारा रिड्यूस करता है कौन, सर्ज टैंक। क्या करता है, वाटर हैमर प्रेशर को रिड्यूस करता है। आगे चलें 34 के साथ। 34 बोला गया है कि जो हमारी हाइड्रोलिक जंप बनती है उसकी लेंथ क्या होती है, ठीक है, जो भी हमारी जंप की फॉर्मेशंस होती है, ये हाइड्रोलिक जंप हम लोग कहाँ पे देखते हैं, ओपन चैनल फ्लो में हमारी क्या होती है, हाइड्रोलिक जंप बनती है। और जब ये हमारी ओपन चैनल फ्लो में हाइड्रोलिक जंप बनती है तो आप लोगों से बोला गया है कि ये हमारी, इसकी अगर लेंथ की बात करें कि इसकी लेंथ कितनी होती है, देखो जैसे डेप्थ तो ये होगी जंप की, डेप्थ ऑफ दी जंप तो हमारी ये हो गई जितनी हमारी जंप बनी। अब कितनी दूरी तक, कितने डिस्टेंस तक हम लोगों को बोला गया है, कितनी लेंथ तक हमारी हाइड्रोलिक जंप हमें देखने को मिलती है, तो 10 से 15 टाइम्स इस डेप्थ के बराबर होगा, 1 से 2 टाइम डेप्थ के बराबर होगा, या 5 से 7, या कोई भी ऐसा रिलेशन नहीं निकल के आता है। सी आंसर्स करें, बहुत अच्छे। 5 to 7 times depth of the jump, very very good. जो भी भाई सी के साथ है, बहुत बढ़िया तैयारी चल रही है। इसका मतलब आपने ओपन चैनल फ्लो को भी पढ़ा है। तो 5 से 7 times depth of the jump होती है अगर हम टोटल इसकी लेंथ की बात करते हैं। आगे चलते हैं।
अब देखो ये क्वेश्चन बहुत ही मो मस्ट इंपॉर्टेंट कहें या बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और जो भी इसको सही आंसर्स कर देंगे, ठीक है, वो तो समझ लें कि उनकी तैयारी तो भाई दो लेवल ऊपर चल रही है। आप देखते हैं कि सही करेंगे कौन। तो सभी लोगों को इसके लिए मैं आप लोगों को दो मिनट का टाइम देती हूँ, सभी लोग आंसर्स करके बताएँ कि इस क्वेश्चन का आंसर्स क्या जाएगा। ऑप्शन नंबर डी थ्राइस आ रहा है, वेरी गुड भाई, जो थ्राइस कर रहे हैं वो पहले सॉल्व तो करें, बाकी लोग फोर टाइम्स के साथ हैं। चलो अब देखते हैं कि किसकी तैयारी है, पहले सॉल्व करते हैं। अब देखो हमारे पास क्या होता है कि टोटल ये कल बहुत बार बता दिया ये optimum number of rain gauges, बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं इससे। एन इज इक्वल्स टू हमारे पास क्या होता है, सी वी अपॉन ई का होल स्क्वायर होता है। अब आपसे बोला गया है कि how many additional rain gauges are required in a catchment if the error, जो हमारी एरर है वो क्या कर रही है, रिड्यूस बाय दी हाफ। तो हमारी प्रेजेंट वन में ये है और हमारी, हमें क्या देखने को मिल रहा है, एरर हमारी हाफ हो गई है, ई बाई टू का whole square, N is equal to N, N one इसको एन टू मान लो। अब हम लोग क्या कह रहे हैं कि N two is equal to हमारे पास क्या आ गया, four into C V upon E का होल स्क्वायर आ गया। अब सी वी अपॉन ई का होल स्क्वायर हमारा एन वन था, तो N two is equal to four into N one हमारे पास आ गया। कहीं ना कहीं हमारे पास क्या आ गया, four times the present number आ गया। लेकिन आप लोगों को पता होना चाहिए कि एक रेन गेजेस तो एक रेन गेजेस तो हमारा पहले से प्रेजेंट है, तभी तो हम लोग क्या कर रहे हैं, उसी पे तो हम लोग फाइंड आउट कर रहे हैं कि उसमें एरर हमारी हाफ हो गई है। तो हमारे पास फोर टाइम्स ना जाते हुए एक को हम लोग माइनस कर देंगे, हमारे पास थ्री एन जाएगा, मतलब कि thrice the present number, it means option number C correct answers. तो जो भी सी वाले हैं very good, well done, keep it up. आगे चलें, क्योंकि एडिशनल रेन गेजेस बोला गया है, ये नहीं बोला गया कि optimum number of rain gauges बताओ। ऑप्टिमम बोला होता तो चार जाता, लेकिन पहले से एक रेन गेज है ना, तो फोर माइनस एक तीन आप लोगों का जाएगा। आगे चलें नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। The rate of rainfall above which the rainfall volume equals to the runoff volume is called. तो ये W इंडेक्स है, फाई इंडेक्स है, रन ऑफ कोफिशिएंट या बेसिन रिचार्ज। बहुत अच्छे, सभी लोग आंसर्स बहुत अच्छे कर रहे हैं, वेरी गुड, वेल डन।
अब 36 में आप लोगों के क्या आंसर जाना चाहिए? देखो भाई, दो लेवल ऊपर हैं जिन्होंने सही आंसर्स करा और सॉल्व करके करा तो बहुत अच्छा है। देखो आप लोगों से क्या बोला है, आपको पता है कि हमारा क्या होता है रेनफॉल इंटेंसिटी वर्सेस टाइम के बीच में, यहाँ पे आप लोगों की रहती है रेनफॉल इंटेंसिटी, रेनफॉल इंटेंसिटी और यहाँ पे हमारा रहता है टाइम। तो रेनफॉल इंटेंसिटी वर्सेस टाइम के बीच में हमारा ग्राफ बनता है। तो हमारा जो ग्राफ बनता है वो इस तरीके से हमारा ग्राफ बनता है। और जब वो हमारा इस तरीके से ग्राफ बनता है तो हम लोग क्या कहते हैं कि जो हमारी एवरेज हमें रन ऑफ देखने को मिल रहा है, तो हमारा एवरेज का क्या हो जाता है, ये तो हमारा डब्ल्यू इंडेक्स हो जाता है, और इसके ऊपर जितनी भी हमारी रेनफॉल होती हैं ये सारी की सारी हमारी रन ऑफ में कंट्रीब्यूट कर रही होती हैं। तो ये क्या हो है आपका आंसर कर रहे हो डब्ल्यू इंडेक्स। डब्ल्यू इंडेक्स कैसे जाएगा, क्या बोला गया है द रेट ऑफ रेनफॉल, ये तो डब्ल्यू इंडेक्स तो हमारी एवरेज है, इसके अब अब जितनी भी हमारी रेनफॉल होती है वो सारी की सारी रन ऑफ में कंट्रीब्यूट करती है। तो ये यहाँ से हम लोग क्या फाइंड आउट करते हैं, ये तो डब्ल्यू इंडेक्स है और इसके ऊपर क्या फाइंड आउट होता है, फाई इंडेक्स फाइंड आउट होता है। तो फाई इंडेक्स वाले very good, well done, keep it up. Option number B आप लोगों का करेक्ट आंसर जाएगा। तभी हम लोग कहते हैं कि डब्ल्यू इंडेक्स की वैल्यू हमारी फाई इंडेक्स से कम आती है। ये आप लोगों का जो सेट है ये है आप लोगों का गुजरात पब्लिक सर्विस कमीशन के AE का सेट। तो आंसर्स क्या करना चाहिए आप लोगों ने, ऑप्शन नंबर सी करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? तो 36 में क्या आंसर्स मार्क करोगे, ऑप्शन नंबर बी करोगे। आगे चलते हैं 37 के साथ, smallest sieve size according to the Indian standard. आप लोगों से बोला गया है सबसे कम साइज कौन सा होता है, किसके द्वारा पूछा गया है, इंडियन स्टैंडर्ड के द्वारा। तो 0.0045 mm करोगे, 0.045 mm करोगे, 0.45 mm करोगे या 0.154 mm करोगे। तो अबव विच में जितनी भी अबव में होती है ना, जितना भी आप लोगों का रन ऑफ देखने को मिल, रेनफॉल देखने को मिलती है, वो सारी की सारी आपकी किसमें कंट्रीब्यूट करती है, आपकी रन ऑफ में कंट्रीब्यूट करती है। तो आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी। इस क्वेश्चन का आंसर करो, ऑप्शन नंबर ए कर रहे हैं। 37 में क्या ऑप्शन नंबर ए आंसर जाना चाहिए? सभी लोग 0.0045 के साथ हैं। आप लोगों से बोला गया है smallest sieve size according to the Indian standard. Very good भाई, इंजीनियर सौरभ सिंह जी, पायल जी, अजय जी, पवन जी ऑप्शन नंबर बी के साथ जा रहे हैं। Very good, option number B correct answer है। 0.045 mm की सीव सबसे स्मॉलेस्ट सीव कही जाती है अकॉर्डिंग टू दी IS. Clear है यहाँ तक सभी लोगों को? तो आंसर्स क्या करोगे आप लोग, option number B right answer जाएगा थर्टी सेवेंथ का। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। In case of coarse grain soil.
अब आपको पता है कि अगर कोर्स ग्रेन सॉइल की बात हो रही है तो उसकी परमेबिलिटी क्या होगी, काफ़ी हाई होगी और प्लास्टिसिटी लो होगी। तो आपसे बोला गया है कि 95% कंसोलिडेशन हमारा अकर कर जाएगा within fill in the blanks after the application of the load. तो एक मिनट के बाद सारा कंसोलिडेशन हो जाएगा, सारा वाटर रिमूव हो जाएगा। 30 मिनट पे, एक घंटे पे या दो घंटे पे। सभी लोग आंसर्स करें इस क्वेश्चन को। ये बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है, इसको भी 5 स्टार्स मार्क करेंगे और देखते हैं इसको कौन राइट आंसर्स करके बताते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। देखो एक बात ध्यान रखेंगे, जब हम लोग कंसोलिडेशन को पढ़ते हैं, आपने कभी ध्यान रखा होगा पूरा का पूरा कंसोलिडेशन का चैप्टर हमारे क्ले पे बेस्ड होता है। हम लोग क्ले की ही बात करते हैं पूरे चैप्टर में, हम लोग कोर्स ग्रेन सॉइल की बात ही नहीं करते। वो ऐसा इसलिए क्योंकि क्ले हमारी क्या है, पोरस है, उसमें पानी आपका रुकेगा, पानी रुकेगा तो हमें कंसोलिडेशन की ज़रूरत है। और जब कोर्स ग्रेन सॉइल की हम बात करते हैं तो यहाँ पे तो क्या होते हैं, जितने भी कोर्स ग्रेन में हमारे वॉइड्स होते हैं वो सारे के सारे इंटरकनेक्टेड होते हैं और उसकी परमेबिलिटी बहुत अच्छी होती है। तो आपका जब पानी रुकेगा ही नहीं तो हमें कंसोलिडेशन करने की जरूरत ही क्या है। तो देखो इसीलिए तो क्वेश्चन क्या पूछा गया, कोर्स ग्रेन सॉइल की जब बात हो रही है तो 95% पानी आप लोगों का कितने मिनट में आपका हट जाता है जैसे ही उसके ऊपर लोड लगने लगता है। तो देखो बी आंसर्स कर रहे हैं और एफ जे उत्तराखंड जी का यहाँ पे ए आंसर्स आ रहा है, उर्वशी जी का ए आंसर्स आ रहा है, बाकी सभी लोग सी बी के साथ हैं। तो देखते हैं 38 में क्या मार्क करना चाहिए। एक मिनट करेक्ट आंसर है भाई, ऑप्शन नंबर ए आप लोगों का करेक्ट आंसर। ध्यान रखेंगे 95% कंसोलिडेशन एक मिनट में ही हो जाता है after application of the load. तभी हम लोग क्या नहीं पढ़ते, कंसोलिडेशन हम लोग कोर्स ग्रेन सॉइल में नहीं पढ़ते। जब पानी रुकेगा ही नहीं तो कौन से पानी को रिमूव करोगे, वाटर वॉइड्स को तो हम लोग रिमूव कर रहे हैं ना कंसोलिडेशन में। तो आंसर ऑप्शन नंबर ए जाएगा। आगे चलें नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। The property of the soil mass which permits the seepage of water through it. तो आप लोगों के अकॉर्डिंग इंटरकनेक्टिंग वॉइड से हमारी ऐसी कौन सी प्रॉपर्टी है जिसको आप लोग, जो कि वाटर हमारा किससे जा रहा है, वॉइड से होता हुआ जा रहा है। तो आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर्स होना चाहिए। देखो सिविल इंजीनियरिंग तो बहुत आपका सिलेबस है, लेकिन आप लोग सही डायरेक्शंस में और सही कंटेंट में बहुत ज़्यादा अगर फोकस करोगे, जहाँ से मैक्सिमम पॉसिबिलिटी है कि 95-90% आपके क्वेश्चंस लग जा रहे हैं और उस कंटेंट को आप लोग अगर बहुत बार रिवाइज करते हो तो आप लोग के लिए बहुत यूजफुल होता है। अदरवाइज सिविल इंजीनियरिंग वैसे भी बहुत है, आप लोग अगर इसको 10 साल भी इसमें स्टडी करोगे तो भी आप लोगों को नई नई चीज़ें मिलती ही रहेंगी।
अब देखो हम भी पढ़ा रहे हैं तो हम भी पढ़, आप ये देखेंगे कि कितनी बार पढ़ा चुके हैं, फिर भी नई नई अगर हम लोग पढ़ने जाते हैं पढ़ाने के लिए तो फिर नई नई चीज़ें हम लोगों को ही मिलते रहती है, तो ऐसी आप लोगों को भी मिलते रहती हैं, ठीक है। तो ये तो ऐसा है कि नॉलेज का कोई वो नहीं है, आपको नया नया चीज़ें सीखने को डेली मिलती है। आंसर्स करते हैं परमेबिलिटी के साथ, बहुत अच्छे। ऑप्शन नंबर बी आप लोगों का करेक्ट आंसर्स होगा। देखो अगर हम पोरोसिटी की बात करते हैं तो हम कहते हैं कि कितना हमारा पोरस है, मतलब कि वाटर आपका रह चुका है। अगर प्रॉपर्टी की बात होती है तो परमेबिलिटी आंसर जाएगा, और अगर पूछा जाए कि प्रोसेस, वो प्रोसेस जिससे कि हमारा वाटर क्या हो रहा है, हमें इंटरकनेक्टिंग वॉइड से हमें सीपेज देखने को मिल रहा है, तो प्रोसेस को क्या बोलते हो, सीपेज हम लोग बोलते हैं। तो सीपेज हो गया प्रोसेस, परमेबिलिटी क्या है, प्रॉपर्टी है सॉइल की। आगे चलें नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। अब इस क्वेश्चन को आंसर करो। चलो भाई, तभी तो पढ़ते रहोगे आप लोग, नई नई चीज़ें सीखते रहोगे, सभी कुछ नया लगता है, हमको भी नया ही लगता है। यहाँ पे आंसर्स करो, फिर एक दिन ऐसा होगा जब पेपर क्रैक होगा, फिर आप लोगों की जो जिज्ञासा है, जानने की इच्छा, वो भी आप लोगों की बढ़ जाएगी। एक पेपर से आप लोग बिल्कुल सेटिस्फाई नहीं होगे, आप लोग सोचोगे कि नहीं मैं और अच्छा डिजर्व करता हूँ या करती हूँ, मैं बहुत अच्छा डिजर्व करती हूँ, तो और पढ़ोगे आप लोग, ठीक है। तो पढ़ाई तो ऐसी चीज़ है। इस क्वेश्चन का आंसर्स करो। सबमर्ज और बाइंग यूनिट वेट की बात हो रही है तो ये किसके इक्विवेलेंट होती है? और मैं तो ये मानती हूँ कि जो गवर्नमेंट एग्जाम्स के पीछे हैं जो भी स्टूडेंट्स, उनको तो पढ़ाई से प्यार हो जाना चाहिए, ठीक है। जितना भी आप लोग पढ़ेंगे उतना आपको गेन होता रहेगा। अगर आप परेशान होगे कि कितना पढ़ना है तो फिर नहीं कर पाओगे। इस क्वेश्चन को क्या आंसर्स करोगे? देखो गामा टेस्ट की अगर हम बात करते हैं तो saturated soil gamma saturated minus आप लोगों का क्या आ जाएगा, यूनिट वेट ऑफ वाटर। तो क्या आ रहा है यहाँ पे, minus difference. Option number B आप लोगों का राइट आंसर होगा। सबमर्ज बोले या बाइंग यूनिट वेट की बात करें तो ये क्या होता है आपका, saturated minus gamma W. Clear है? तो आप लोगों का डिफरेंस यहाँ पे राइट आंसर होगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। आप देखो नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पे है। CBR test on soil is a type of. जब हम सीबीआर की बात करते हैं और सीबीआर टेस्ट हमारा कौन सा है, सीबीआर टेस्ट हमारा सबग्रेड सॉइल के लिए हम लोग फाइंड आउट करते हैं। तो सबग्रेड सॉइल के लिए हम लोग फाइंड आउट करते हैं। इस क्वेश्चन का क्या आंसर्स करेंगे आप लोग? चलो आंसर्स करके बताओ इस क्वेश्चन का। देखो भाई पढ़ाई को तो करना ही पड़ेगा, तभी पढ़ पाओगे, अदरवाइज फिर यही सोचते रहो कि क्या होगा क्या नहीं होगा, कैसी कैसी बातें लिखते रहते हो आप लोग यहाँ पे। चलो सीबीआर टेस्ट की बात करें तो क्या आंसर जाना चाहिए आप लोगों का?
आप लोग ऐसे लगते हो जैसे कि बहुत पढ़ाई से फ्रस्ट्रेट हो चुके हो। अगर ऐसे ऐसे लिखोगे कि मैम कितना पढ़ें क्या पढ़ें, तो ऐसे ही करते रह जाओगे आप लोग, ठीक है। तो पढ़ाई को आप लोगों ने मन से लगाना है, जब तक नहीं लगाओगे तो तब तक, तब तक ये रिजल्ट भी नहीं देगी, ये भी बात याद रखना, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर क्या जाना चाहिए? देखिए तो ए आंसर्स करें, नहीं। सीबीआर टेस्ट की अगर हम बात करते हैं तो सीबीआर टेस्ट हमारा बियरिंग टेस्ट थोड़ी ना है, ये क्या है, एक टाइप है इसका पेनिट्रेशन टेस्ट का। तो सभी लोग ए के साथ हैं, बहुत ही बढ़िया। 41 में अगर हम लोग बात करें तो आंसर क्या जाएगा, ये हमारा बियरिंग टेस्ट में नहीं आएगा। Soil is a type of, किसका टाइप है ये, पेनिट्रेशन टेस्ट का है, क्योंकि हम लोग क्या देखते हैं, क्योंकि हम लोग देखते हैं जो ये प्लंजर है ये सॉइल में क्या करता है, पेनिट्रेट करता है। तो आंसर क्या जाएगा, बियरिंग का मतलब यहाँ पे बियरिंग कैपेसिटी थोड़ी ना दे दिया गया है, जो कि आप लोग ये फाइंड आउट कर रहे हैं कि ये बियरिंग है। ये बोला गया है कि CBR test on a soil is a type of, किसके टाइप का है ये, पेनिट्रेशन टाइप का है। Answer option number C. Next question आप लोगों की स्क्रीन पे सभी लोग आंसर्स करो। चलो भाई बहुत अच्छे बहुत अच्छे, चलो आंसर्स करके बताओ इस क्वेश्चन का क्या जाएगा। What is the angle between the two plane mirrors of an optical square. देखिए कितने अच्छे कोट से आप लोगों को मोटिवेट किया जा रहा है। देखो पवन जी आप लोगों को कितने अच्छे से मोटिवेट कर रहे हैं, बहुत ही शानदार। अब इस क्वेश्चन में क्या आंसर्स करोगे? देखिए तो 42 में क्या आंसर जाना चाहिए कि देखो क्या बोला गया, दो, दो प्लेन मिरर्स के बीच में हमारा कितना एंगल होता है, ऑप्टिकल स्क्वायर की बात हो रही है, तो 30 डिग्री, 60 डिग्री, 45 डिग्री, 90 डिग्री। देखो एक बार आप लोगों की जब जॉब लग जाएगी, आपका एक फॉर्म क्रैक हो जाएगा, उसके बाद जो ये पीछे आप लोगों की जितने भी ईयर्स लगे हैं, जितनी भी मेहनत लगी है, ये सब आप लोग भूल जाओगे, ठीक है। तो आप लोग इस क्वेश्चन का आंसर्स करो। डेली आप लोग कुछ नया नया चीज़ें सीखते रहा करो, तो जॉब एक बहुत बड़ा टास्क नहीं रहेगा, जॉब मिल जाएगी। यहाँ पे आंसर्स क्या जाएगा, बहुत अच्छे, 45 डिग्री आप लोगों का correct answer, option number C right answer. आप देखो अगर हम ऑप्टिकल स्क्वायर की बात करते हैं तो ये हमारी बहुत ही मोर एक्यूरेट रहती है, जनरली लॉन्ग ऑफसेट के लिए हम लोग करते हैं और प्रिंसिपल ऑफ रिफ्लेक्शन पे ये हमारा वर्क करता है। और अगर दो प्लेन मिरर्स की बात करें तो देखो ये दो प्लेन मिरर्स के बीच में कितना एंगल देखने को मिल रहा है, 45 डिग्री एंगल देखने को मिलता है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। अब आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर क्या जाएगा, देखो क्या बोला गया है आप लोगों से, the time factor corresponding to 25% degree of consolidation. आप लोगों को बोला गया है कि यू की वैल्यू अगर हम बात करें तो 25% आप लोगों की होती है, और जब 25% होती है तो डिग्री ऑफ कंसोलिडेशन कितना है, सभी लोग आंसर्स करो कि मुझे पता है कि आप लोग सही आंसर्स करोगे इसका।
देखो, आपको पता होना चाहिए कि अगर हमारे कंसोलिडेशन की बात करें, ये लेस देन हमारी सिक्सटी परसेंट है तो हम लोग क्या कहते हैं कि जो हमारा टाइम फैक्टर है T V is equal to हमारे पास क्या होता है? Pi by four into U by hundred का होल स्क्वायर हमारे पास होता है। और जब ये आप लोग करते हैं तो यहाँ से आप लोग फाइंड आउट कर सकते हैं pi by four into twenty five by hundred का होल स्क्वायर आप लोगों के पास होता है। तो हमारे पास क्या आ जाएगा देखो, ये आपका आ जाएगा फोर जा, फोर फोर जा सिक्सटीन आ जाएगा, sixteen multiply by four sixty four. तो हमारा आंसर क्या जा रहा है यहाँ से, पाई बाई सिक्सटी फोर जा रहा है। फोर्टी थ्री में क्या आंसर्स करोगे, ऑप्शन नंबर डी के साथ। इजी क्वेश्चन है लेकिन गलत हो जाता है। आंसर्स क्या जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। देखो अभी बी आंसर्स कर रहे हैं क्योंकि कर ही नहीं रहे हो आंसर्स तो पाई बाई सिक्सटीन ही करोगे। आगे चलते हैं। Which of the following is practically impermeable, इसमें से ऐसी कौन सी आप लोगों की सॉइल है जो कि प्रैक्टिकली हमारी क्या है, इम्परमेबल है। तो आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर क्या करना चाहिए। बहुत अच्छे आप सभी स्टूडेंट्स, बहुत अच्छे आंसर्स के साथ, वेरी गुड, वेल डन। जब आप लोग इतना हार्ड वर्क कर रहे हैं तो आप लोगों को ज़रूर सफलता मिलेगी, क्योंकि जो पढ़ते हैं उन्हीं का ही सिलेक्शन होता है। इस बात को ध्यान में रखना है, हमेशा पॉजिटिव रहना है, पॉजिटिव लोगों के साथ ही रहा करो और पॉजिटिव बातें भी किया करो। अब बोला गया इम्परमेबल, इम्परमेबल में क्या आंसर्स करना चाहिए आप लोगों ने? वेरी गुड, क्ले के साथ, बहुत अच्छे। ऑप्शन नंबर डी आप लोगों का करेक्ट आंसर। क्ले की बात करें तो ये हमारी हाईली पोरस होती है, मतलब इसमें वाटर रिटेनिंग की कैपेसिटी की बात करें तो बहुत अच्छी हमें देखने को मिलती है। और अगर हम बात करें हाईली पोरस और साथ ही साथ क्या होती है, लो परमेबल हमें देखने को मिलती है, या वेरी लेस कह सकते हैं या इम्परमेबल भी कह सकते हो। तो आंसर्स ऑप्शन नंबर डी। 45 पे चलते हैं। अब देखते हैं इस क्वेश्चन को कौन करेक्ट करके बताते हैं। देखते हैं आप लोग कहते हैं कि सबसे ज़्यादा हम इसमें ही कंफ्यूज होते हैं, तो देखते हैं कौन यहाँ पे राइट आंसर्स करते हैं। बोला गया जो फुल सप्लाई लेवल है हमारे कैनाल का, वो फुल सप्लाई और लेवल ऑफ कैनाल हमारा क्या है, drainage of the bed level, bed level के ड्रेनेज से हमारा ऊपर है। तो ये एक्विडक्ट है, साइफन एक्विडक्ट है, कैनाल साइफन है या सुपर पैसेज है। आंसर्स करके बताएं, देखते हैं कौन यहाँ पे राइट आंसर्स करके बताते हैं फोर्टी फिफ्थ का। देखो अगर हम लोगों से बोला गया है कि full supply level of canal आपका ग्रेटर है ड्रेनेज बेड से, तो क्या आंसर्स करना चाहिए फोर्टी फिफ्थ का?
वेरी गुड भाई, सी वाले बहुत ही शानदार आंसर्स के साथ। कैनाल साइफन आप लोगों का करेक्ट आंसर जाएगा। अब देखो इसको आप लोगों ने नहीं पढ़ा है तो इसको आप लोग पढ़ लो, ठीक है, लेक्चर से इरिगेशन के उसमें से आप लोग पढ़ लो। आगे चले नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। स्पेलिंग हैमर की बात करें तो ये हमारा किस लिए फाइंड आउट होता है? ड्राइविंग वुडन हेडेड चीजल्स के लिए होता है, कार्विंग ऑफ द स्टोन्स के लिए होता है, रफ ड्रेसिंग ऑफ स्टोन्स के लिए, या breaking small projection of stones. सभी स्टूडेंट्स आंसर्स करके बताएं इस क्वेश्चन का कि आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या जाएगा। स्पेलिंग हैमर हमारा किस लिए यूज होता है? देखो स्पेलिंग हैमर की बात करते हैं तो हम लोग इससे क्या करते हैं, स्टोन की ड्रेसिंग करते हैं, स्टोन की कटिंग सटिंग करते हैं। तो आंसर क्या जाएगा? Rough dressing of stone. Option number C आप लोगों का करेक्ट आंसर। देखो इसका सी ही कमीशन ने दिया है, एक बार मैं चेक करूंगी इस क्वेश्चन को, ठीक है। आगे चलते हैं 47 के साथ। In measurement of masonry activity no deduction is made for ends of the beams, post, rafters, purlins. तो ये हमारे कितने सेक्शंस के लिए होता है, क्या आंसर्स करना चाहिए आप लोगों ने? इसके क्वेश्चन का आंसर्स करके बताओ कि क्या आंसर्स मार्क करोगे यहाँ पे। देखो अगर हम मेसनरी एक्टिविटी की बात करते हैं तो हमारा ऐसा कौन सा होता है जहाँ पे हम लोग कोई भी डिडक्शन नहीं करते हैं। आंसर्स क्या जाएगा? Very good, option number C आप लोगों का करेक्ट आंसर जाएगा। 0.05 स्क्वायर मीटर आप लोगों का आंसर जाएगा। आगे चलें नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। 48 आपसे बोला गया है वर्टिकल डिफ्लेक्शन लिमिट्स क्राइटेरिया की बात हो रही है और स्पैन टू डेप्थ रेशियो की बात हो रही है, और आपसे बोल भी दिया कि स्पैन हमारा क्या है, अप टू 10 मीटर तक आप लोगों का स्पैन है। तो इसके लिए हमारे पास सिंपली सपोर्टेड के लिए आपके पास स्पैन टू डेप्थ रेशियो क्या होता है, 7, 10, 20, 26। सभी लोग आंसर्स करके बताएं कि आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर्स क्या जाएगा। क्या आंसर्स करोगे? Option number C 20, very good, option number C आप लोगों का करेक्ट आंसर जाएगा। जब हम लोग बात करें कि स्पैन हमारा क्या है, अप टू 10 मीटर तक है, तो आंसर्स 20 के साथ जाएगा। आगे चले 49 के साथ। देखो आप लोगों से बोला गया है स्पेसिंग अगर हम लॉन्गिट्यूडनल बार्स की बोलें कॉलम्स के केस में तो कितनी स्पेसिंग हमारी होती है, तो आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर्स क्या जाना चाहिए। सभी लोग आंसर्स करके बताएं कि क्या आंसर जाएगा।
क्या आंसर्स करेंगे यहाँ पे? देखें तो ऑप्शन नंबर सी के साथ जा रहे हैं, बहुत अच्छे। 300 mm आप लोगों का यहाँ पे करेक्ट आंसर्स, 300 mm आप लोगों का करेक्ट आंसर जाएगा। वेरी गुड। आगे चलते हैं, आज का लास्ट क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पे है। ऐसा कौन सा एस्टिमेट है जो कि आप लोगों का if there is a change amounting to more than 5% of the original value. कहने का मतलब आप लोगों ने एस्टिमेट करा और जितना आप लोगों का बजट था उससे आप लोगों की 5% ज़्यादा वैल्यू आ गई, और जब ऐसा होता है तो आप लोगों से बोला गया है कि ये हम लोग कौन सा एस्टिमेट बना रहे हैं, इसको डिटेल कहोगे, रिवाइज कहोगे, सप्लीमेंट्री कहोगे या रफ कॉस्ट एस्टिमेट कहोगे। सभी स्टूडेंट्स आंसर्स करें इस क्वेश्चन को कि आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर क्या जाना चाहिए। देखो ध्यान रखेंगे कि अगर हम लोगों से बात किया जाए कि सबसे रफ एस्टिमेट कौन सा होता है, तो हम लोग कहते हैं प्रीलिमिनरी एस्टिमेट को सबसे रफ एस्टिमेट हम लोग कहते हैं। सबसे अच्छा एस्टिमेट कौन सा होता है, तो इसको हम लोग डिटेल्ड एस्टिमेट कहते हैं। सबसे बेस्ट को हम लोग कहते हैं डिटेल्ड एस्टिमेट। अब आपसे बोला गया है कि पहले हम लोगों ने एस्टिमेट को बनाया और हमारी जो वैल्यू है वो 5% ज़्यादा आ गई, तो हम लोग कौन से एस्टिमेट को करेंगे? तो डिटेल एस्टिमेट तो होता है जब हम लोग क्या कर रहे हैं, ड्राइंग चार्ट्स इन सब का यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। रफ का होता है रफली हम लोग कर रहे हैं, देन उसके बाद सप्लीमेंट्री आपका आता है, तो हम लोग क्या करते हैं यहाँ पे रिवाइज के साथ जा रहे हैं सभी लोग, बहुत अच्छे। तो हम लोग क्या करते हैं, जब 5% से ज़्यादा हमारी आ जाती है वैल्यूज़ तो हम क्या करते हैं, अपने एस्टिमेट को प्रॉपर पूरा रिवाइज करते हैं। तो यहाँ पे आप लोगों के 50 क्वेश्चंस ओवर होती हैं। होप सो कि आप लोगों को ये 50 क्वेश्चंस पसंद आए होंगे, ठीक है। चलो और इसी के साथ अगर बात करें तो कल आप लोगों की क्लास जिस तरीके से है, सुबह मॉर्निंग में 8 बजे आप लोगों का बदलाव बैच होता है जिसमें सिविल इंजीनियरिंग की क्लास होती है, ठीक है। इसी तरीके से अगर हम लोग बात करें तो शाम को 5 बजे आप लोगों का यूथ का होता है जिसमें आप लोग 5 बजे यूथ के सेशन को ज्वाइन करते हैं। एंड कल आप लोगों का 6 पीएम में हम लोग थोड़ी सी स्ट्रैटेजी को डिस्कस करेंगे। वैसे भी आप लोग बहुत सोचते हैं, जब मैं यहाँ पे आप लोगों को पढ़ा रही होती हूँ तो आप लोगों के बहुत सारे कमेंट्स आते हैं कि मैम ऐसा मैम वैसा, तो इसी के लिए जो यहाँ पे आप लोग कमेंट्स कर रहे हो, जब यहाँ पे क्वेश्चंस कराने पे, तो आप लोग 6 पीएम के सेशन को ज्वाइन करेंगे तो वहाँ पे कुछ आप लोगों की बातें भी सुनी जाएंगी और साथ ही साथ कुछ स्ट्रैटेजी भी डिस्कस की जाएगी, ठीक है। तो आंदोलन तो करना ही है लेकिन पढ़ना भी उतना ही ज़रूरी है। तो हम लोग 6 बजे का हमारा यहाँ पे डिस्कशन रहेगा कल की टाइमिंग में। इसी तरीके से 7:30 बजे की जो टाइमिंग है उसमें आप लोगों का यही प्रैक्टिस सेट रहेगा। क्लियर है यहाँ तक सभी लोगों को?
चलिए, और किसी को कोई परेशानी? कोई परेशानी नहीं। और देखिए सभी को पॉजिटिव रहना है, ठीक है, सबको पॉजिटिव रहना है और पॉजिटिव सोचना है। अगर आप किसी चीज़ को बहुत अच्छे से करते हैं, आज तक आप देखते भी आ रहे होगे अपनी लाइफ में कि आप लोगों ने, जैसे कि अगर हम बात करें टेंथ ट्वेल्थ में ही आप लोगों ने पढ़ा होगा, मेहनत करी होगी, तो मार्क्स भी आप लोगों को देखने को मिले होंगे। तो कभी भी ऐसा नहीं होता कि हार्डवर्क का रिजल्ट नहीं निकल के आता, हमेशा रिजल्ट निकल के आता है। इस वक्त थोड़ा सा देखा जाए तो गवर्नमेंट से हम लोगों को इस तरीके से इतना पॉजिटिव इफेक्ट हमें नज़र नहीं आ रहा। एक तो थोड़ा सा कोरोना भी आप लोगों का आ गया और ऊपर से थोड़ा सा डिले चल रहा है हर काम, तो कोई नहीं, इसके लिए आप लोगों के साथ पूरी सारे यूट्यूब के चैनल्स इसको कर रहे हैं और सभी लोग इस आंदोलन में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, तो आप लोगों को इसका नतीजा मिल जाएगा। लेकिन ये मत सोचना कि आंदोलन हो रहा है तो आप लोगों की पोस्टें हज़ार दो हज़ार पोस्टें आएंगी, बिल्कुल भी नहीं आएंगी, ठीक है। तो कॉम्पिटिशन किस बात का होगा, तो इसीलिए आप लोग पढ़ते भी रहो, क्वेश्चंस लगाते रहो, अच्छे से प्रैक्टिस करो। चलिए इसके बाद बिल्कुल गुप्ता एंड गुप्ता कराएंगे आप लोगों को, ठीक है। चलिए thank you so much and all the very best, thank you.